नहीं लेना है।
अच्छा, नुकसान हुआ है कुछ आपको लगता है गांधी परिवार से रिश्ता जोड़ने के बाद?
उनके पिताजी की बॉडी नहीं मिली, वो स्टिच करते लाना पड़ा। क्या प्रिविलेज है? आप इसको प्रिविलेज कहते हो? ही लॉस्ट his grandmother, जिनके साथ वो बैडमिंटन खेलता था, उन्होंने उसकी ग्रैंड मदर की हत्या की। क्या प्रिविलेज है? उसकी सारी जिंदगी बेचारे को अपना नाम चेंज करना पड़ा for security reasons, colleges change करने पड़े फॉर सिक्योरिटी रीजंस। आप इसको प्रिविलेज कहते हो? और मुझे
पर बीजेपी में जाने की वजह से कोई अपने भाई से रिश्ता थोड़े तोड़ देता है।
हमारे परिवार में से कोई भी व्यक्ति बीजेपी में नहीं गया कभी भी।
नेहरू जी, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, सोनिया गांधी, rahul gandhi, प्रियंका गांधी, हाँ।
नेहरू जी, मोतीलाल नेहरू जी भी आप बोल देते हैं। हाँ, तो फिर जयशाह जी कैसे बैठे बीसीसीआई में?
हाँ। पर आप फिर भी rahul gandhi की लीडरशिप पर कोई सवाल नहीं उठाते। कितने चुनाव हारे हैं rahul gandhi बताइए? बावन पर ले आए वो कांग्रेस पार्टी को, इतने सारे स्टेट्स हार गए, अब बचा क्या है कांग्रेस के पास?
और, और, और दो, हाँ, बावन पे ले आए, रिजाइन कौन किया?
तीन स्टेट बचे हैं। हाँ,
वाला हम राम के बच्चे नहीं है।
पर रोकेगा कौन मोदी को? pm modi को कौन रोकेगा चौबीस में? कुछ लोग कह रहे हैं प्रियंका को मोदी जी के सामने उतर जाना चाहिए,
तो मोदी जी को खड़गे जी पे अटैक करना बहुत मुश्किल हो।
तो क्या खड़गे वर्सेस मोदी बनाना चाहिए इस लड़ाई को?
हाँ
लगता है आपको हाल में जो चौदह एंकर्स को बॉयकॉट किया था वो भी गैर जरूरी था, कोई जरूरत नहीं थी उसकी?
हाँ, बिल्कुल। सबसे पहला मौत का सौदागर मोदी जी ने कांग्रेस और सोनिया जी को कहा था दो हज़ार दो में गौरव यात्रा के दौरान। सोनिया जी ने दो हज़ार सात में कहा था।
इस देश में तहसीन क्या मुस्लिम होना मुश्किल हो गया है? क्योंकि बहुत सारे नेता बोलते हैं, मतलब कांग्रेस पार्टी के सपोर्टर आप हमेशा रहेंगे, आपने ये सोचा है क्योंकि मेरे खून में कांग्रेस है मरते दम तक।
बिल्कुल नहीं, हंड्रेड परसेंट मर, मरते दम तक। अगर मैं लास्ट मैन स्टैंडिंग हो, मैं प्रियंका जी के साथ खड़ा रहूंगा, लास्ट मैन स्टैंडिंग। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है।
अब मान लीजिए प्रियंका ने कहा कि तहसीन चौबीस का चुनाव आ गया है, यहां से लड़ जाओ।
अगर, अगर इस्लाम इतने खतरे में तो ओवैसी के बच्चे आ जाए ना जमीन के ऊपर लड़ने के लिए,
ओके ओके, बीजेपी का सबसे उदारवादी नेता कौन सा है?
मुश्किल है। शिवराज सिंह चौहान जी, पर उनको निकाल दिया। <laughs> शिवराज सिंह चौहान बेस्ट चीफ मिनिस्टर है, टेरिफिक चीफ मिनिस्टर।
आपने जो शहजाद को दस में से कितने नंबर देंगे प्रवक्ता के तौर पर? राहुल और प्रियंका में बेहतर नेता कौन है? क्या रॉबर्ट वाड्रा को चुनाव लड़ना चाहिए? सोनिया गांधी, बहुत सारे लोग कहते हैं।
माँ, हाँ, एक्चुअली माँ
अशोक गहलोत,
शुड रिटायर। इसलिए मैंने बताया कि मैं पहला टैटू मैं चाहता था हमेशा जो मेरे साथ रहे, जो मेरी आइडेंटिटी हो, इसलिए मेरा पहला टैटू, तो it's my identity.
ये पहला टैटू है। आप देख रहे हैं News 24, मैं हूं Manak Gupta. आज Chai Wala Interview कांग्रेस के कट्टर समर्थक tehseen poonawalla का। tehseen poonawalla के और भी कई इंट्रोडक्शन है। आप इनको एक पेज थ्री सेलिब्रिटी के तौर पर जानते हैं, एक लेखक के तौर पर जानते हैं, एक्टिविस्ट के तौर पर जानते हैं, टीवी पैनलिस्ट के तौर पर जानते हैं, एक एंकर के तौर पर जानते हैं और, और भी बहुत सारे परिचय हैं।
Reality show, reality show भी किया है, बिग बॉस भी किया है।
Reality show Bigg Boss, Bigg Boss में भी गए हैं। लेकिन tehseen poonawalla का एक परिचय है जिस पर चर्चा कम होती है। आज मैं उसके बारे में भी बात करूंगा क्योंकि ये Chai Wala Interview है, हम चाय पियेंगे और आपके बारे में बात होगी।
Okay,
Tehseen, welcome,
perfect, thank you so much, thank you Manak, thank you so much for having me.
कैसा लग रहा है?
बहुत बढ़िया लग रहा है आपके साथ मुझे चाय और कॉफ़ी पीने का सौभाग्य मिल रहा था। I am very very happy and very grateful. और काफ़ी टाइम से हमने बात की कि हमें बातचीत करनी है, तो
यस, और फाइनली आज हो रहा है। हाँ। तो मैं शुरुआत वहीं से कर रहा हूं। एक ऐसा परिचय, ऐसा इंट्रोडक्शन है आपका जिसकी चर्चा कम होती है।
और वो चर्चा है कि आप गांधी परिवार के रिश्तेदार हैं। फैक्ट है, सच है।
फैक्ट है
आप रॉबर्ट वाड्रा की कजन मोनिका वाड्रा के हस्बैंड हैं, करेक्ट?
या
तो उस रिश्ते रिश्ते से आप क्या लगे रॉबर्ट वाड्रा के?
और साला ब्रदर इन लॉ, वो वो, वो मैं जीजा, वो साले, हाँ वो साले ब्रदर इन लॉ,
आप लगे, आप आप जीजा हुए, वो आपके साले हुए, मतलब रॉबर्ट वाड्रा आपके साले हुए, करेक्ट। तो उस लिहाज से प्रियंका आपकी क्या लगी?
भाभी,
राइट, तो आप उनको भाभी बोलते हैं,
भाभी, हाँ प्रियंका जी,
आप प्रियंका जी बोलते हैं, और वो आपको क्या बोलती हैं?
तहसीन।
तहसीन। और राहुल आपके दूर से रिश्ते में।
अब मैंने इतना नहीं किया, मेरा कांग्रेस का सपोर्ट इससे कोई मतलब नहीं है।
<laughs>
मैं मैं कांग्रेस को आ, मैं मोनिका को मिला उससे कई वर्ष पहले से मैं कांग्रेस के लिए टीवी पर बोलता था, ये तो आप जानते हो।
हाँ। राइट,
तो कांग्रेस से जो मेरा संबंध रहा है वो प्रायर टू मोनिका रहा है, 2008 एक्चुअली प्रायर जो कांग्रेस, हाँ कांग्रेस से जो संबंध रहा है वो पारिवारिक संबंध जो है, मेरे जो ग्रैंडफादर है वो महात्मा गांधी जी के साथ जेल में गए थे आगा खान पैलेस में, जब बापू आगा खान पैलेस में थे।
वो 2008-9 से रहा है, उससे भी पहले। ओ
तो कांग्रेस से हमारा जो परिवार का संबंध है वो गांधी जी के जमाने से है।
Okay,
Monica just coincidentally happened to be related to Robert. But देखिए एक चीज है, क्या मैं मोनिका से, मेरा मोनिका से रिश्ता जो है वो मेरा एक पर्सनल रिलेशनशिप है, it has nothing to do with Congress.
हाँ,
अगर मान लो मोन,
तो तो कब मुलाकात हुई थी आपकी मोनिका से?
मैं एक उसके पहले, अगर मोनिका मान लो किसी बीजेपी लीडर की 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 कजिन होती
हाँ। हाँ। कुकू एफएम इंडिया का लीडिंग ऑडियो शो प्लेटफॉर्म है, जहां आपके लिए दस हजार से भी ज्यादा audio books and audio shows available हैं, जो कि self help, finance, business, spiritual categories में हैं, जिनको सुन के आप एक प्रोडक्टिव इंसान बन सकते हैं। आपके लिए एक स्पेशल ऑफर भी है जिसमें आपको पहले महीने के सब्सक्रिप्शन पर 60% का डिस्काउंट मिलेगा। बस हमारा ये स्पेशल कोड FREEDOM60 इस्तेमाल करना है, तो देरी मत कीजिए और जल्दी अवेल कीजिए। बाकी डिटेल्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है।
तब भी मैं कांग्रेस का ही सपोर्टर होता। So Congress has nothing to do with Monica.
ओ Okay okay,
मेरी मोनिका से uh, मुलाकात हुई 2014 में, uh, 2014 में हायत में होटल दिल्ली,
पार्टी वार्टी में मिले थे।
नहीं लंच पर मिले थे। uh, हमारी कॉमन फ्रेंड थी मुंबई से।
ओ
प्रीवियस डे मुझे उससे मिलना था, मेरी कॉमन फ्रेंड को, she is from Mumbai. I had to skip क्योंकि मेरे टीवी शोज थे। देखो I am doing TV before I met Monica, तो मेरा टीवी शो था, सॉरी uh, ये 2013 एंड की बात है।
ओके ओके।
मेरा टीवी शो था, right to food security bill आ रहा था, uh, मनमोहन सिंह जी की सरकार ला रही थी। टीवी डिबेट हुआ। अगले दिन uh, मैंने अपनी फ्रेंड को कहा I catch up with you. उसके पहले हमारी एक ब्रीफिंग थी फूड सिक्योरिटी बिल के ऊपर, बीजेपी उसका विरोध कर रही थी।
ओके,
ब्रीफिंग था, क्या कहना है क्या नहीं था, एज सपोर्टर्स और सपोर्टर्स के लिए पंकज पचौरी जी थे ये मीडिया एडवाइजर।
अच्छा, राइट,
उस ब्रीफिंग के बाद I called her up, I said if you are around we'll catch up. She said I am doing lunch with a friend Monica, if you want to join join. I didn't know Monica कौन है। मैं लंच पर पहुंचा and Monica and I became friends.
ओ हाँ, तो वहां वहां आपको पता चला कि नहीं था कि रॉबर्ट रॉबर्ट वाड्रा की कजन है।
मुझे आ, उस वक्त पता नहीं चला, अभी नहीं नहीं मुझे बिल्कुल पता नहीं था। उल्टा मोनिका को दिक्कत थी मुझसे मिलने में, बोल रही थी यार कांग्रेस के स्पोक्स पर्सन से मत मिलाओ या कांग्रेस के सपोर्टर से मत मिलाओ, मुझे कांग्रेस वालों से नहीं मिलना है, because They might think that you know they people want to get associated. मैं तो जानता ही नहीं था, मुझे फर्क ही नहीं पड़ रहा था।
अच्छा।
I just thought honestly cute girl and I got to know, मुझे फर्क ही नहीं पड़ा वो। And even later on it didn't matter to me. मैं जैसे कह रहा हूँ, whether she is related to XYZ or she is related to BJP, मेरी congress के प्रति जो सपोर्ट है, it has nothing to do with my relationship.
No, लेकिन फिर भी बड़ी बात है ना, गांधी परिवार के आप रिश्तेदार बन रहे थे उस समय दिमाग में आपके पता नहीं क्या क्या चल रहा होगा, कुछ शक होंगे, कुछ स्केप्टिसिज्म्स होंगे कि पता नहीं क्या होगा, कैसे होगा, कुछ नहीं।
कुछ नहीं, कुछ नहीं। See, I love Monica. My relationship with Monica is beyond who she is cousins with, who she is, um, who she is related to, who she is not. मुझे उसका उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
पर आप तो पब्लिक स्क्रूटिनी में आओगे ना अगर आप गांधी परिवार के रिश्तेदार बनोगे तो।
बिल्कुल, और आया तो आया तो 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 कुछ लोगों ने न्यूज़पेपर में डाले स्टोरीज, तो डाले, वो ठीक है।
हाँ, क्या क्या डाले stories?
We are dating, कुछ लोगों ने देखा हमें बाहर, वो तो स्टोरीज डाले उन्होंने, बट उससे क्या फर्क पड़ता है?
हाँ, करेक्ट करेक्ट, हाँ
For me is my relationship honest और no?
Right.
A with Monica, B Congress के साथ।
तो आपकी लाइफ को कोई असर नहीं हुआ गांधी परिवार का रिश्तेदार बनने के बाद? रॉबर्ट वाड्रा की कजन से आपने शादी की, आप उनके जीजा बन गए, तो जाहिर है कि परिवार से मिलना जुलना और वो सब शुरू हुआ होगा,
नहीं, क्या, हाँ, बट बट वो एक नॉर्मल नॉर्मल चीज होती है ना। आप किसी भी आपके पास, आप अगर आप उस पर असर लाना चाहते हो तो पड़ेगा, अगर आप चाहते हो आप उसका एडवांटेज लो तो आपके लाइफ में।
तो आपकी लाइफ पर कोई असर नहीं पड़ा? ओके,
मुझे कोई मुझे मेरी लाइफ में क्या चीज़ लैकिंग थी कि अब ज़्यादा मिलेगी, क्या चीज़ अब ज़्यादा मिल रही है जो पहले थी। My life was always privileged. मैं बहुत अच्छी ज़िंदगी तब भी जीता था, आज भी जीता हूँ। हाँ, of course I am very blessed that I have got Monica as my partner and a family जो मुझे बहुत प्यार करते हैं, बट मुझे उनसे कुछ लेना नहीं, नहीं कुछ नहीं लेना है।
right. अच्छा, नुकसान हुआ है कुछ आपको लगता है गांधी परिवार से रिश्ता जोड़ने के बाद? ज्यादा स्क्रूटिनी हो गई, ज्यादा ट्रोलिंग हो गई, ये होता है?
ट्रूथ, हाँ ये होती है। बट मैं बताऊं, सबसे ज़्यादा जो जो लोग अटैक करते हैं वो जो congress वाले होते हैं वही करते हैं, <laughs> ऑपोजिशन वाले पर्सनली नहीं करते।
हाँ। <laughs> ऐसा क्यों? <laughs> ऐसा क्यों?
वो इसलिए करते हैं कि उनको लगता है कि, क्योंकि उनको पता नहीं होता है कि उनको लगता है कि आपकी प्रॉक्सिमिटी है और या आप इतना लाइमलाइट में, आप इतना टीवी पे बोलते हो तो आपको फिर एडवांटेज ज़्यादा मिलेगा।
हाँ, क्यों आए? ओ,
वेल, जबकि मुझे इनमें से किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं, मेरी कोई एम्बिशन नहीं है मेरी लाइफ में।
और कोई एम्बिशन भी नहीं है ऐसा। हाँ,
मैं बहुत खुश हूँ अपने स्पेस में, और मैं जेन्युइनली कह रहा हूँ, मैं मैं जो congress को डिफेंड करता हूँ, it is irrespective of Monica और रॉबर्ट जी और प्रियंका जी।
okay,
मुझे उनसे, क्योंकि हाँ वो एक ऑफकोर्स एक इमोशनल चीज़ है रॉबर्ट जी के लिए, ऑफकोर्स वो होगा क्योंकि बहुत सारे गलत, but but it's got nothing to do with it.
तो तो हाँ भाई देखिए, और हाँ, बट congress के अंदर भी लोगों को लगता होगा ना, ये तो रिश्तेदार बन गया सीधा गांधी परिवार का और इतना करीबी हो गया, मतलब इतना।
तो तो फिर बट बट फैक्ट है, जो मैं टीवी पे बोलता हूँ, जो मैं डिफेंड करता हूँ, जो मेरे पॉइंट्स होते हैं, जो मैं सोशल मीडिया पे रखता हूँ, क्या उसमें तर्क है या नहीं है, क्या मैं वो केपेबल, वो मेरी कैपेबिलिटी है या नहीं है, और क्या मैं मोनिका को मिलने से पहले वो करता था या नहीं, that is the only question.
हाँ, तो मतलब रॉबर्ट से दोस्ती है वैसे, बढ़िया है।
बढ़िया इंसान है, Is a great guy.
okay, और प्रियंका जी से भी अच्छा इक्वेशन है।
मेरे पूरे परिवार से देखो, ये
प्रियंका क्या बोलती हैं? tehseen बोलती हैं।
मैं प्रियंका जी बोलता हूँ।
<laughs> और वो tehseen बोलती हैं।
ओ, क्या बोलेगी बेचारी tehseen बोल, पूरा पूरा फैमिली tehseen बोलते हैं।
नहीं, कुछ घर में ऐसे सब tehseen बोलते हैं।
मेरे फादर लॉ भी tehseen बोलते हैं, मदर लॉ भी tehseen बोलते हैं। <laughs> मैंने जो बात है, बट राहुल, राहुल से not to do it the relationship, but otherwise also जब भी मुझे वो बाहर मिले, I think he is one of the most amazing people.
राहुल से कैसी दोस्ती है आपकी? हाँ,
बहुत ही हम्बल है, बहुत ही डिसेंट व्यक्ति है, बहुत ही पढ़े और सुलझे हुए व्यक्ति है, बहुत ही ग्राउंडेड व्यक्ति है। मुझे उनके लिए बहुत रिस्पेक्ट है on a personal level. Political आप उनसे कुछ भी सवाल पूछो, कई बार मैं भी उनसे सवाल पूछता हूँ, वो पॉलिटिकल अलग चीज़ है, but as a human being मुझे लगता है बहुत कम ऐसे इंसान होते हैं जो राहुल की तरह अच्छे इंसान होते हैं, बहुत वाकई बहुत अच्छे इंसान हैं। और ये चीज़ मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कोई बड़ी चीज़ देखते हैं, मैं जिस तरह से उनका स्वभाव है, जिस तरह से वो इर्द गिर्द लोगों को ट्रीट करते हैं। प्रियंका जी भी छोटी चीज़ है, मैं एक मैं देख रहा था वो भारत जोड़ो में चले, कहीं पर भी चल रहे, अपनी सिक्योरिटी को पानी दे, छोटी छोटी चीज़ें, जिस तरह से वो लोगों के साथ इज्जत से पेश आते, रिस्पेक्ट से पेश आते, चाहे कितना भी गरीब हो, कितना भी पावरफुल व्यक्ति हो, दरवाज़ा खोलेगी, आपको आगे जाने देगी। I think it shows a lot of culture.
तो मतलब जो ये नैरेटिव या इमेज इनकी सोशल मीडिया में और मीडिया में बनाई जाती है वो छवि गलत है? उनके साथ अन्याय करते हैं लोग जब ये कहते हैं कि ये देखिए तो प्रिविलेज्ड हैं, गांधी परिवार में पैदा हुए तो अपने आप को पता नहीं क्या समझते हैं, उसका फायदा उठाते हैं, जनता को प्रजा समझते हैं।
बिल्कुल। मुझे बताओ Manak भाई, क्या प्रिविलेज है Rahul Gandhi के पास? मैं जेन्युइनली आपसे पूछना चाहता हूँ। ही लॉस्ट हिज फादर जब वो एक जो जो इतनी उनके उनकी उम्र इतनी कम थी, ही लॉस्ट हिज फादर, उनके पिताजी की बॉडी नहीं मिली, वो स्टिच करते लाना पड़ा। क्या प्रिविलेज है? आप इसको प्रिविलेज कहते हो? ही लॉस्ट हिज ग्रैंडमदर, जिनके साथ वो बैडमिंटन खेलता था, उन्होंने उसकी ग्रैंड मदर की हत्या की। क्या प्रिविलेज है? उसकी सारी जिंदगी बेचारे को अपना नाम चेंज करना पड़ा for security reasons, colleges change करने पड़े फॉर सिक्योरिटी रीजंस। आप इसको प्रिविलेज कहते हो? उस परिवार ने दिया है ना इस देश को। ऐसा नहीं है कि he is living some life out of out of comfort and उसके परिवार ने कोई बलिदान नहीं दिया है। उसके परिवार ने बलिदान दिया, Rahul Gandhi खुद ने बलिदान दिया है। ये कहना कि प्रिविलेज्ड है, ये तो मुझे लगता है गलत है। I think that's that's unfair. At the same time उस वो जो प्रिविलेज की बात करते हैं, इतना सब कुछ होने के बावजूद इतना ग्राउंडेड होना, इतना लोगों के बारे में सोचना, इतना एम्पैथेटिक होना, I think that is brilliant.
मतलब आप कह रहे हैं कि किसी भी किसी भी हिंदुस्तानी परिवार की तरह गांधी परिवार भी बिल्कुल उसी तरह घर में रहता है, क्योंकि आप तो उनके साथ उठते बैठते हैं।
मैं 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 जहाँ तक अपनी वाइफ की फैमिली को देखता हूँ, it is a normal family, वो it's just like any other normal family. और वो सारा हिंदुस्तान, सारे पूरे भारत में इसी तरह से परिवार में लोग साथ में रहते, इकट्ठा रहते, खुशी से रहते, खुशियाँ मनाते साथ में, साथ में खाना पीना, पूजा पाठ होती है। और क्या होता है, भारतीय संस्कृति है ये, उसमें क्या अलग है?
राइट,
तभी तो भारत को रिप्रेजेंट करते वो family, just like several other family.
okay. पर tehseen, ये तो आपको मानना पड़ेगा, आपने कहा कि आपने इस रिश्ते का कभी कोई फायदा नहीं उठाया, कभी कोई फायदा लिया नहीं, आपको जरूरत भी नहीं है, लेकिन आप इसी रिश्ते की वजह से आपने अपने भाई से अपना रिश्ता तोड़ दिया।
हाँ,
ये फैक्ट है ना?
not because of this relationship.
Because वो बीजेपी, uh, मुझे दुख हुआ कि वो बीजेपी में गया, not because of this relationship per se. मुझे प्रियंका जी या रॉबर्ट जी ने थोड़ी कहा था कि उसे रिश्ता तोड़, ये तो गलत है, बट वो गया और वो uh, मुझे,
पर बीजेपी में जाने की वजह से कोई अपने भाई से रिश्ता थोड़े तोड़ देता है।
हाँ मेरे बहुत सारे दोस्त हैं बीजेपी में, मुझे बस मुझे उस वक्त बुरा लगा कि वो बीजेपी में गया।
फिर
हालांकि मैं जानता था कि कांग्रेस में थोड़ी सी दिक्कत थी, उसको टारगेट किया जा रहा था, ये बात सच है, बट मुझे बुरा लगा उस वक्त। और आ, जो रिलेशनशिप है, ऐसा नहीं कि मैंने तोड़ा एक तरफा है, बट नहीं नहीं एक तरफा है, एक तरफा, एक तरफा, एक तरफा नहीं, बट क्या है कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो गई जो in hindsight I think could have been handled maturely.
आपने तोड़ा, आपने बाकायदा ट्वीट करके अनाउंस किया था।
हाँ, पर्सनली मैं नहीं चाहता था कि जो Rahul Gandhi पर अटैक्स हो या प्रियंका जी पर, वो वो करे और कोई करे, उससे मुझे कोई दिक्कत नहीं थी। बट अब वो हो गया, उसको मैं चेंज नहीं कर सकता उस चीज़ को। I think in hindsight both could have handled it better, but that's how it is. बहुत सारी चीज़ें जो मैं पब्लिक डोमेन में नहीं कहना चाहता हूँ, शायद वो भी नहीं कहना चाहेगा। I think that's how it is. But ये चीज़ का मुझे हमेशा दुख रहेगा कि वो कांग्रेस छोड़ा, हमेशा दुख रहेगा। ये बहुत
वो दुख रहेगा अलग बात है, लेकिन आपको रिस्पेक्ट नहीं करना चाहिए था शहजाद के इस डिसीजन का अगर वो कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में जा रहे थे।
मैं रिस्पेक्ट करता हूँ, वो है वो बीजेपी का प्रवक्ता, ऑफकोर्स में बातचीत नहीं है, रिश्ता खत्म है, बट
पर आपकी तो बातचीत नहीं है ना, रिश्ता खत्म है। मैं वही कह रहा हूं, अगर अगर बीजेपी में आपके दोस्त हैं tehseen, और आप अगर उनके इस डिसीजन का सम्मान करते हैं कि वो बीजेपी के सपोर्टर हो सकते हैं, लेकिन आप आपसे उनकी दोस्ती है, तो शहजाद तो भाई है फिर।
नहीं प्रवक्ता भी है, बिल्कुल है। बट मैं सोचता हमारे परिवार में से कोई भी व्यक्ति बीजेपी में नहीं गया कभी भी। शहजाद फर्स्ट है, वो गए, वो उनका डिसीजन है। आ, उस डिसीजन के साथ उस वक्त मैं एडजस्ट नहीं कर पा आ, कर पा रहा था। आज मुझे ये लगता है कि आज भी मुझे लगता है कि वो जब वे गए बीजेपी में, जो Rahul Gandhi था और priyanka gandhi जी थे, उन पर अटैक नहीं करना चाहिए था।
पर बीजेपी अगर नेता होगा तो तो अटैक करेगा ना।
अब है ना, अब है ना, जब छोड़ा तब तो नहीं था ना,
ओ अच्छा, तो आपको ये लगता है कि वो जो आ,
तो अब है ना। तो देखिए, अगर आपको आपने आपने कांग्रेस छोड़ा ठीक है, बट हर एक चीज़ की कुछ चीज़ों को कुछ नहीं करना चाहिए। बट देखिए मैं बट देखिए मैं मेरी मोरालिटी है ना, मैं मैं दूसरों पर नहीं थोप सकता ना, that's that's also wrong.
आपका दिल टूटा था tehseen? Right, एब्सोल्युटली।
सबका अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू, ये नहीं कि वो गलत है, ऐसा नहीं है, वो उसका पॉइंट ऑफ व्यू मेरा पॉइंट ऑफ व्यू अलग है। तो I think वो दोनों पॉइंट ऑफ व्यू साथ में नहीं रह सकते, तो it's best that you separate. और मेरा दिल बहुत टूटा था, मैंने उसको बेटे की तरह पाला था। और कांग्रेस, देखिए आपको एक चीज़ समझना होगा मानक जी, आपने शुरुआत की गांधी परिवार से, Congress is not only Gandhi परिवार, गांधी परिवार कांग्रेस के कस्टोडियंस है, कांग्रेस देश की पार्टी है। मैं आपको दोबारा से कह रहा हूँ, शहजाद और मेरे दादाजी, शहजाद के भी तो दादाजी हुए, गांधी जी के साथ थे पूना के अंदर। तो ये जो कांग्रेस के साथ हमारा रिश्ता है, हमारे परिवार में से किसी ने भी कांग्रेस के खिलाफ कभी वोट नहीं किया, बोलना तो बहुत दूर की बात है, वोट नहीं किया, कांग्रेस सब कुछ था। तो वो वो एक चीज़ मुझे अजीब लगा, बट मैं ये भी समझ सकता हूँ कि शहजाद की ज़िंदगी में क्यों ऐसा एक उसके उसकी ज़िंदगी ने मोड़ लिया, क्या हुआ। I understand that, I just wish both of us could handle it better. Some things वो नहीं करता, कुछ मैं नहीं करता, बेटर होता, लाइफ है।
मिस करते हैं शहजाद को?
ऑफ कोर्स मिस करता, ऑफ कोर्स वो मेरा भाई है, of course I miss him.
ये मेरा छोटा भाई है, मैंने उसको बेटी की तरह पर, of course I miss him, but it is how it is, जो है सो है, you can't, you can't, you can't change that.
क्या अभी भी कोई गुंजाइश नहीं है कि आप फिर से दोनों भाई की तरह रह सकें जैसे पहले रहते थे, और ये भूल जाएं कि आप congress के सपोर्टर हैं, गांधी परिवार के रिश्तेदार हैं और वो बीजेपी का स्पोक्स पर्सन है? एक्सेप्ट कर लीजिए अपनी रियलिटी,
तो वो रियलिटी तो एक्सेप्टेड है, वो भी एक्सेप्ट करता है, मैं भी करता हूँ।
तो फिर रिश्ता क्यों नहीं आपका ठीक हो सकता है?
जब होगा तब होगा। It'll, it'll take its time. Time heals everything. सब कुछ टाइम हील करता है। I'm sure time will heal it. Um, ये नहीं है कि मैं कोई चीज़ को क्लोज हूँ या वो किसी चीज़ को क्लोज है, I'm sure वो भी नहीं है, बट नहीं, बात नहीं होती।
बात भी नहीं होती है आपकी कभी, बस टीवी डिबेट में आप आमने सामने बैठ जाते हैं तो एक दूसरे को टारगेट करते रहते हैं, मजे लेते रहते हैं एक दूसरे के, और पर्सनली आपने अपना रिश्ता पीछे छोड़ दिया है।
हाँ, <laughs> बहुत टारगेट करते हैं, बहुत टारगेट करते हैं। वो ठीक है, because देखो अगर रिश्ता होगा तो बातचीत में कुछ चीज़ें होगी जिस पे मुझे ऑब्जेक्शन होगी, कुछ चीज़ें होगी जिस पे उस पर ऑब्जेक्शन होगी। जब तक वो हमारे बीच में वो कैपेबिलिटी नहीं रहेगी कि हमारी व्यक्तिगत ज़िंदगी में उन चीज़ों को हम ना लाएं, I think it's better not to bring it and not to have wash dirty linen in public. तो अगर इस वक्त थोड़ा सा डिस्टेंस है वो ठीक है, इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि मैं उसके लिए नहीं रहूँगा। I will always be there for him, I will always, वो मेरा भाई है, of course I will always be there.
कब हुई थी आखिरी बार बात?
जब ज़ुरवान पैदा हुआ, I think उसने मैसेज किया था, मेरा बेटा, सो इसने मैसेज, अरे बेटा भाई ने मैसेज किया, अरे भाई मैसेज, अरे नहीं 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 नहीं, भाई मैसेज करेगा उसका मैसेज ऑब्वियसली अलग होगा ना।
वो तो हजारों लोगों ने मैसेज किया होगा। बताइए, इमेजिन एक भाई, एक भाई को भी आपने हजारों लोगों की तरह बना दिया है। मां को कितनी तकलीफ होती होगी tehseen ये देखकर कि दोनों बेटे मेरे आपस में बात भी नहीं करते, और किस लिए?
नहीं नहीं नहीं, अ, मेरी मॉम जो है वो, वो शहजाद से बात करती है, और डेली बात होती है, वो डेली व्हाट्सएप होता है, और तो बेचारी उसकी मॉम है, वो तो ऑफकोर्स करेगी।
क्योंकि एक congress का सपोर्टर है और एक बीजेपी में चला गया। वो तो करेंगी, हाँ,
तो नहीं, मेरी मॉम हमारी लाइफ में इंटरफेयर नहीं करती, ना मेरी ना शहजाद की।
उनको दुख तो हुआ हुआ।
I think she lives uh, with it and uh, I don't think she is unhappy about it, क्योंकि वो भी जानती है कि अगर मुझे कभी भी ज़रूरत पड़ी या शहजाद को ज़रूरत पड़ी, we'll both be there for each other. But देखिए Manak ji, I think it's good कि थोड़ा सा डिस्टेंस हो। बहुत सारा, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हुई उस वक्त uh, जो, जो नहीं होना चाहिए।
क्या क्या उसके बारे में उसके बारे में कुछ बात करना चाहते हैं आप? क्योंकि शहजाद इसी शो पर यहां आकर मेरे सामने बैठे थे, उन्होंने पूरी कहानी बताई थी। अब उन्होंने बताया था कि कैसे congress में उनकी बात नहीं सुनी जा रही थी।
क्या बताया उसने?
मैंने उनसे कहा कि आप congress का अध्यक्ष बनना चाहते थे, ऐसे में आप चाहते हैं कि आप congress पार्टी आपको
मुझे नहीं लगता वो congress का अध्यक्ष बनना चाहता था, मुझे लगता है वो एक पॉइंट प्रूव करना चाहता था।
क्या?
मुझे लगता है जो उसके बाद से मैं, मैं नहीं चाहता, मैं नहीं जानता हूँ कि वो congress का अध्यक्ष जेन्युइनली बनना चाहता था कि नहीं। मुझे लगता है वो अपना एक पॉलिटिकल पॉइंट प्रूव कर रहा था उस वक्त। बट मुझे लगता है, I tell you, मुझे किस बात का, अ, थोड़ा सा एक इशू था कि मेरे परिवार, अ, मोनिका के परिवार के सभी लोग, सभी लोग, it includes Rob and Priyanka ji, they were very nice to him. तो मैं ओल्ड फैशन हूँ, अगर कोई आपके साथ अच्छा रहता है आप उसको टारगेट नहीं करना चाहिए। बाकी आप अटैक करो पॉलिटिकल, बाकी सारे जो, जो लोग उसके साथ पॉलिटिकल लड़ाई कर रहे थे उनको अटैक करें, बट उसके पॉइंट ऑफ व्यू से उसको उसका पॉइंट ऑफ व्यू अलग होगा।
ओके
और ये मैं कौन होता है ये कहने वाला कि सिर्फ मेरा पॉइंट ऑफ व्यू करेक्ट है, उसका भी पॉइंट ऑफ व्यू है।
राइट,
So I agree with it and you agree to disagree on certain things and you keep a distance. I think that's fine.
कोई पछतावा है आपको?
हाँ, ऑफ कोर्स है, मेरा भाई है वो, मेरा छोटा भाई, ऑफ कोर्स मुझे पछतावा है, of course I miss him, how can I not Manak, of course I will feel bad about it, but but इस बात की भी मुझे खुशी है कि उसका टैलेंट आज रिकग्नाइज हो रहा है, और इस बात का दुख है कि वो कांग्रेस में रिकग्नाइज नहीं हो रहा। आप सोचिए मानक, एक अगर इस चीज़ को पॉलिटिक्स को एक छोटी दी, आप सोचिए कितने टैलेंटेड लोग कांग्रेस से जा रहे हैं।
हम्म।
आप ज्योतिरादित्य सिंधिया जी को देख लीजिए, हिमंता बिस्वा शर्मा जी को देख लीजिए, शहजाद को देख लीजिए।
हाँ,
तो इस तरह के टैलेंटेड लोग नहीं जाना चाहिए। और कौन आ रहा है कांग्रेस के अंदर? <laughs> शत्रुघ्न सिन्हा, जिनका आपने लास्ट पॉडकास्ट किया, अ, ऐसे लोग आ रहे हैं जो, जो, अ, जिनका जो कांग्रेसी नहीं थे, तो उसका बुरा लगता है कि somebody has talented।
जो कांग्रेसी नहीं थे। कई बार ऐसा लगता है ते...
और, और Shehzad and Sudhanshu Trivedi are the two best spokespersons in the country, without doubt, without doubt.
oh <laughs>
हमारे देश के दो सबसे, अगर तीन सबसे अच्छे स्पोक्स पर्सन देखा जाए तो सुधांशु त्रिवेदी, शहजाद और पवन खेरा।
ओ
और आप देखो शहजाद इस
ओके, आगे वाले सवाल का जवाब आपने अभी दे दिया, आगे पूछने वाला था मैं।
अच्छा
खैर, एक आरोप ये लगता है तहसीन, बहुत सारे लोग कहते हैं कि आप ना ये भाइयों की लड़ाई ना सिर्फ मीडिया के लिए करते हैं, सिर्फ मीडिया लाइमलाइट के लिए, सोशल मीडिया में छाने के लिए, और पर्सनली जरूर पहले की तरह खूब बातें <laughs> बातें होती होंगी, घर में सब नॉर्मल होगा।
नहीं नहीं, हम साथ में रहते भी नहीं हैं, कितने वर्ष हो गए हम साथ में नहीं रहते।
हाँ, पहले साथ में रहते थे।
हाँ, दिल्ली में एक ही घर था, अब अलग है।
हम्म,
तो इट्स ट्रू, कोई उसमें देयर इज नो, मैं जेन्युइनली कह रहा हूँ, uh, 2017 से आज तक मेरी शहजाद से एक्सेप्ट जब जुबान पैदा हुई नहीं बातचीत हुई।
ओके, ओ
जो सच है वो सच है, क्यों झूठ बोलूँ मैं?
हम्म,
और आ-, आप एक झूठ को एक हद तक ले जा सकते हो, उसके बाद आप एक्सपोज हो ही जाओगे।
वैसे भी पब्लिक लाइफ में मुश्किल होता है,
पब्लिक लाइफ में मुश्किल हो, कैसे आप ना साथ में रहते ना साथ में जाते। ऑफकोर्स मैं इस बात को डिनाई नहीं करता हूँ, मेरी मॉम से बात करता है
जो उनकी भी मॉम है।
जो उनकी भी मॉम है, जो उनकी भी मॉम है, तो वो अलग चीज़ है, मेरा उसका कोई वो नहीं है
<laughs> हाँ, राइट। अब तहसीन, आप कांग्रेस को सपोर्ट करते हैं, बहुत सारे लोग समझते हैं कि आप कांग्रेसी हैं और कांग्रेस के नेता हैं।
जिंदगी हम्म। कांग्रेसी तो हूं मैं, बिंदास, बिल्कुल कांग्रेसी, कांग्रेस में नहीं हूं,
हाँ, पर कांग्रेस में नहीं है। ओके, तो मुश्किल होता है,
कोई मुश्किल नहीं होता, बढ़िया लाइफ है।
बल्कि ज्यादा बेटर, बेटर है बल्कि बाहर रह के कांग्रेस को सपोर्ट करना टीवी पर, क्योंकि कोई जंजीरें नहीं है पार्टी की, आप अपनी राय भी रख सकते हैं और सपोर्ट भी कर सकते हैं।
अगर मैं पार्टी में होता तब भी मेरी अपनी राय को चेंज नहीं करता, शायद सस्पेंड हो जाता, वो अलग चीज है।
हाँ
ये जो, ये जो सारे इनके, अ, अ, सारे इंटेलिजेंट लोग हैं, मुझे सस्पेंड करने वो अलग चीज है।
हाँ। <laughs>
मैं अपना, मैं अपना स्टैंड चेंज नहीं करता, जो मेरा स्टैंड है वो बिल्कुल वही है।
तो क्यों नहीं कांग्रेस ज्वाइन करते आप? बाहर रह के क्यों?
दो, दो रीजन है। एक कि मेरी लाइफ में मैं इतने दूसरे चीज, दूसरी चीज कर रहा हूँ, सॉरी, मैं अपनी लाइफ में इतनी दूसरी चीज़ कर रहा हूँ, अ, दूसरी चीज़ों में मैं इतना, अ, व्यस्त हूँ कि सिर्फ पॉलिटिक्स और कांग्रेस को टाइम देना मुझे लगता है कि वो मुश्किल होगा, सिर्फ उसी पर फोकस करना चाहता हूँ।
मुश्किल होगा। दूसरा फ्रीडम भी चाहिए थोड़ा सा अपना।
नहीं, फ्रीडम से ज़्यादा फ्रीडम तो सब कुछ है, पर
पार्टी की मजबूरियों में, जंजीरों में रहकर अपनी बात कहना बड़ा मुश्किल होता है। आप तो अपनी दिल की बात कहते हैं, कई बार आप कांग्रेस को भी लपेट लेते हैं, ये गलत हो रहा है, वो गलत हो रहा है।
हाँ, हाँ, तो जो, जो गलत, क्योंकि मैं चाहता हूँ कांग्रेस जीते, उसको कई बार मिस इंटरप्रेट करते हैं, बट मैं जेन्युइनली चाहता हूँ कांग्रेस जीते, मैं जेन्युइनली चाहता हूँ 2024 में कांग्रेस की सरकार आए।
हाँ, तो कभी आपको कांग्रेस के नेताओं ने कहा भी नहीं भाई ज्वाइन कर लो?
नहीं, उल्टा नो, उल्टा कॉल करते कहते आप सही कह रहे हो, सारे कॉल करते कहते सही कह रहे हो भाई, हम हमें भी यही कहना है, सारे सही कॉल करते।
<laughs> ओ, अगर अगेंस्ट बोलते हैं तो।
हाँ, तो ये जैसा सनातन वाला इशू था, सबने कहा सही,
हाँ, जब डीएमके ने सनातन धर्म को, ओके,
सबने कहा भाई आपने सही कहा,
तो आपको कांग्रेस वाले कहते नहीं है कि भैया ज्वाइन कर लो, आ जाओ?
कहते। फिर मैं कहता हूँ मैं आ जाऊंगा तो फिर आप लोग ही मेरे मुझे बलि का बकरा बनाओगे, तो नहीं। बट बट जेन्युइनली जिस दिन मुझे ज्वाइन करना मैं ज्वाइन करूंगा। इस वक्त मैं जेन्युइनली बहुत सारी दूसरी चीज़ें कर रहा हूँ, तो I just don't want to get into the point के I want to only be मैं मेरी आइडेंटिटी में चाहता हूँ सिर्फ कांग्रेस हो।
ओके, कहीं इसलिए तो tehseen Congress पार्टी ज्वाइन करने से बच नहीं रहे कि परिवारवाद का आरोप लगेगा। कांग्रेस पार्टी तो पहले ही परिवारवाद के आरोप से जूझ रही है, है ना?
वो भी है, वो भी है, वो भी है, वो भी है। अब अब जैसे मैंने आपको बताया, मैं कांग्रेस को डिफेंड करता था बिफोर I met Monica 2008-9 से।
हाँ, ठीक है,
मोनिका को मैं मिला 13-14 में।
हाँ।
लेकिन अगर मैं ऑफिशियली कांग्रेस में ज्वाइन कर दिया, अपना स्टैंड रखा, सब यही कहेंगे भैया आप जीजा के जीजा हो तो आप ये कर रहे हो, वो वही होगा, एक वही ट्रोलिंग होगा, जबकि उसका कोई उससे रिलेशनशिप नहीं है।
हाँ, हाँ, राइट, हम्म,
मैं अपना स्टैंड लेता हूँ, कई बार मेरा स्टैंड कांग्रेस के स्टैंड से थोड़ा सा अलग होता है। मुझे याद है जिस दिन 370 अब एब्रोगेट हुआ था, मैं आपके साथ इसी स्टूडियो में था।
यस।
मैंने सबसे पहला कहा अगर बीजेपी ने कहा अच्छा है, उसके बाद ज्योतिरादित्य जी ने कहा और दीपेंद्र हुड्डा जी ने कहा, तो स्टैंड है, मैं जो मेरा स्टैंड है मेरा
तो जब आप कांग्रेस पार्टी के इतने बड़े स्टैंड से अपनी अलग राय रखते हैं, तो कभी गांधी परिवार के लोग आपसे कहते नहीं है कि यार ऐसे मत बोलो?
नहीं। That is the best part about my wife's family. उनके बारे में सबसे अच्छी बात यही है, एक्चुअली डेमोक्रेटिक फैमिली है।
हम्म,
जो कुछ भी आप बोलो, कभी भी मुझ पर ये नहीं कहा आपने ये क्यों कहा, ये क्यों कहा, कुछ नहीं, कभी भी नहीं।
कुछ नहीं।
एक बिल्कुल नॉर्मल फैमिली की तरह लोग अपने पॉइंट ऑफ व्यूज रखते हैं, and I think that's how it is. जैसे मैंने कहा हम पॉलिटिक्स की बात करते नहीं, but that's the best thing. कभी भी मुझे ये नहीं कहा गया आपने ये बात क्यों कही, आपने ये बात क्यों नहीं कही। I have never been told that. तो ये जो एक परसेप्शन
मोनिका ने भी नहीं कहा। <laughs>
नहीं, मोनिका उल्टा कहती है कि तुम अच्छा बोलते हो, सही बोल रहे हो, और जिन बातों में मैं सही हूँ, she supports me in it.
सही बोल रहे हो। ओ, क्या लगता है आपको परिवारवाद कांग्रेस पार्टी को नुकसान पहुंचाता है? क्योंकि बीजेपी ने तो कांग्रेस को ऐसा परिवारवादी ही बना दिया है। सब कहते हैं देखो नेहरू जी, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, सोनिया गांधी, rahul gandhi, प्रियंका गांधी।
हाँ, नेहरू जी, मोतीलाल नेहरू जी भी आप बोल देते हैं।
हाँ
हाँ, तो फिर जयशाह जी कैसे बैठे बीसीसीआई में?
हाँ
वो, वो उसके पहले अमित शाह जी थे, तो उनका क्या कंट्रीब्यूशन है?
हाँ,
और फिर कैलाश विजयवर्गीय जी के बेटे, उनको लड़ना था चुनाव। ये बीजेपी का परिवारवाद परिवारवाद नहीं है क्या? ये मेरी कमीज आपके कमीज से सफेद है, भले मेरी कमीज पर मैल हो, लेकिन आपकी कमीज से सफेद है तो मेरी कमीज सफेद है।
पर पार्टी के अध्यक्ष थोड़े बनते हैं।
ये बात, अरे ये उनका परिवारवाद सेलेक्टिव है, उनका परिवार।
हाँ,
तो फिर पूनम महाजन जी कौन से सीट से जीत कर आती है?
हम्म
किसी और के सीट से जीत कर आती है। प्रमोद महाजन जी थे ना, पंकजा मुंडे कहां से आती है?
हम्म
इनका परिवारवाद के बारे में कोई क्यों कुछ नहीं बोलता। और मैं जेन्युइनली कह रहा हूं, शौर्य डोवल कहां से आ गए?
हम्म
अजीत डोवल जी के बेटे।
देखिए, सब में कैपेसिटी है, अब वो भी अपना परिवारवाद डिफेंड करेंगे, हम भी करेंगे, बात वो है।
हाँ।
बात है बीजेपी को कोई मॉरल स्टैंड ही नहीं है, एब्सोल्युटली नथिंग।
ओके
जिस और बीजेपी के सारे अलायंस किसके साथ है? चिराग पासवान कौन है? जब अकाली दल के साथ थे वो अब कौन थे? जब शिवसेना के साथ थे तब कौन थे?
okay okay
अब चंद्रबाबू नायडू जी के साथ करना चाहते, जगन के साथ करना चाहते। BJP should be the last to preach on any issue.
okay, point taken. लेकिन ये तो आप मानेंगे कांग्रेस पार्टी की आज जो हालत है इतिहास में कभी नहीं थी इतनी बुरी।
बिल्कुल ये मानता हूँ।
क्यों है? कोई तो वजह होगी।
ये सारे वामपंथी दिमाग जो चल रहा है कांग्रेस वालों में, जो समर्थक है उनके इर्द गिर्द, कांग्रेस के सलाहकार, समर्थक, कभी कभी भारत जोड़ो यात्रा के स्पोक्स पर्सन बन जाते, कभी सेफोलॉजिस्ट, ये सारे लोग इकट्ठा होते हैं जिनका भी मैं नाम ले रहा हूँ, ये सारे लेफ्ट के लोग कांग्रेस को बर्बाद कर रहे हैं।
सलाहकार योगेंद्र यादव का नाम लिया आपने अभी अभी, आपने लिया अभी अभी।
मैं आपको, मुझे, मैं आपको एक, मैं नाम नहीं लूंगा, ये इनकी, ये इनका जो थिंकिंग है इतना आउटडेटेड है, इतना आउटडेटेड थिंकिंग है कि ये इनको समझ में नहीं आ रहा कि कितना बड़ा नुकसान कांग्रेस पार्टी को रहा है।
हाँ,
कांग्रेस पार्टी देश की पहली पॉलिटिकल पार्टी थी, एक नेशनलिस्ट पार्टी थी, Hindu nationalist, original Hindu nationalist party Congress थी। आज वो कांग्रेस एक लेफ्ट पार्टी की तरह दिख रही है, क्योंकि कांग्रेस कभी भी, आ, क्योंकि जिन लोगों ने कांग्रेस को एडवाइस दिया या जिन लोगों ने कांग्रेस के बारे में परसेप्शन बनाया वो आउट ऑफ टच है रियलिटी से।
कौन कौन है?
जो भी है, सारे सा, सारे सारे वो सा, हाँ बता दीजिए, मैं
तीन चार नाम तो आप सोशल मीडिया पर लेते रहते हैं, मैं बता दूं। योगेंद्र यादव आपने नाम लिया, प्रवीण चक्रवर्ती आप नाम लेते हैं, उनको तो खुलेआम आप टारगेट करते हैं, जयराम रमेश का आप नाम लेते हैं, और भी तीन चार पांच नाम है।
सारे लेफ्ट ऑफ, सारे लेफ्ट है। अब लेफ्ट ऑफ सेंटर होना गलत नहीं है, लेफ्ट होना गलत है, पूरी तरह से लेफ्ट, वो पूरी तरह से लेफ्ट है। उनमें इनमें से जो आपने एक नाम लिया, एक ने शुरू कर दिया नॉर्थ साउथ डिवाइड। अरे अभी नॉर्थ में अब, अब सोचिए,
प्रवीण चक्रवर्ती, पर वो तो विदेश में पढ़े हुए हैं और प्रोफेशनल कांग्रेस के चेयरपर्सन है।
अब आप सो, और फिर ट्वीट डिलीट करना पड़ा जब हम लोग ने अटैक किया। अब आप सोचिए, आज भी बुरी हालत में कांग्रेस चालीस फीसद वोट ले रही है मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में।
हाँ हाँ,
आप उसको, आप, आप उन वोटर्स को आप किसी दिन राक्षस कहते हो, किसी दिन इलिटरेट कहते हो, किसी गौमूत्र पीने वाले, ये कोई, ये, ये कोई, ये कोई, ये कोई, ये कोई सेंस होता है?
रणदीप सुरजेवाला, हाँ। हम्म।
आप कैसे वोटर्स को टारगेट कर सकते हो? So what I am trying to say is it is not about people, it is about the mindset. मैं किसी इंडिविजुअल के बारे में नहीं बोल रहा हूं। मैं जो लेफ्ट माइंडसेट आ गई कि अगर आप बीजेपी को वोट देते हो आप खराब हो, ये गलत है। आपको फेंसिटर्स को आपके साथ लेना है। फेंसिटर्स,
ओके, तो Rahul Gandhi के अगर आप सलाहकार होते आप क्या सलाह देते बताइए?
हाँ,
आपने कहा ना ये वामपंथियों का कब्जा हो गया इसीलिए कांग्रेस का बुरा हाल हो गया, क्या करना चाहिए राहुल को?
दो तीन चीज अच्छे कर रहे हैं राहुल जी, वो ये है, एक तो वापस ये न्याय यात्रा कर रहे हैं, और राहुल जी को लोगों के साथ मुद्दों पर कनेक्ट होकर उनके मुद्दों को उठाना चाहिए और अपनी टीम को रोकना चाहिए फालतू के डिबेट्स में आना। पार्लियामेंट पे शेर घुर्रा रहा है या मुस्कुरा रहा है, ये देश का मुद्दा है।
प्रधानमंत्री ड्रेसिंग रूम में गए या नहीं गए, ये देश का मुद्दा है। देश के मुद्दे नौकरी नहीं है, देश के मुद्दे है अर्थव्यवस्था, देश के मुद्दे है स्वास्थ्य के बारे में हम क्या करेंगे, हम हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे डेवलप करेंगे, उस पर। दूसरा एडवाइस मैं Rahul Gandhi जी को दूंगा, आप प्रधानमंत्री जी का नाम मत लीजिए। इंदिरा जी कभी भी अपने जो ओपोनेंट्स थे उनका नाम नहीं लेती थी, प्रधानमंत्री बोलिए, आप उनका नाम मत लीजिए और उनको टारगेट कीजिए इश्यूज पर, पर्सनली टारगेट मत कीजिए। तीसरा मैं उनको सलाह दूंगा कि जो वो बात करते हैं वो प्रिसाइज बात करें, जिस मुद्दे पर बात करते हैं। एक दूसरी चीज़ों पर बात इसलिए ना करें क्योंकि बीजेपी उसको मिसयूज़ करती है। हालांकि बीजेपी ने हज़ारों करोड़ों रुपए खर्च किए उनका इमेज खराब, उनकी इमेज खराब करने को। मैं उदाहरण देता हूँ, भारत जोड़ो यात्रा की बात जो उन्होंने पार्लियामेंट में की मणिपुर के नो कॉन्फिडेंस मोशन के दौरान, I thought उसकी ज़रूरत नहीं थी। ये मेरी पर्सनल एडवाइस है, क्योंकि वो पार्लियामेंट में दोबारा आए थे आफ्टर अ सस्पेंशन। पूरी देश की मीडिया, चाहे आप उसको गोदी मीडिया कहो, आप उसको कांग्रेस मीडिया कहो, जो भी आपको कहना है, पूरी देश की मीडिया आपके ऊपर फोकस थी। स्पीकर भी आपको नहीं रोक पाते थे। आप जब आप जितनी देर बोलना चाहते, हालांकि टाइम होता है, वो नहीं रोक पाते क्योंकि वो माहौल बन गया था, लोग आपकी स्पीच का इंतजार करते। आप भारत जोड़ो पे डाइवर्ट ही नहीं करते, दो तीन मिनट बोलते, आप सिर्फ मणिपुर पे और प्रिसाइज बातें करते, किस तरह से असॉल्ट वेपन्स लिए गए लिए गए चार हज़ार के करीब असॉल्ट वेपन्स, किस तरह से जिन लोगों ने असॉल्ट वेपन थे अपने आधार कार्ड छोड़ते गए। आप गृह मंत्री से सवाल पूछते ये कब हुआ है, कश्मीर में हुआ ना पंजाब में हुआ है जहाँ इंसर्जेंसी थे। आप उनसे पूछते कि चीफ मिनिस्टर के ट्वीट्स क्यों डिलीट करवाए गए थे, ये सवाल पूछते आप आप गृह मंत्री से पूछते कि जब आप गए मई के अंदर तब तो घटना घट चुकी थी इन महिलाओं को परेड करने की, तो आपने एफआईआर तब क्यों दर्ज नहीं करा? आप स्पेसिफिक सवाल पूछते हैं।
अगर इतने इतने सारे टिप्स आप अक्सर सोशल मीडिया पर भी देते हैं और I am sure कि मिलते होंगे कांग्रेस नेताओं से, तो उनको भी आप बताते होंगे भैया ये करो ये मत करो, तो कोई सुनता क्यों नहीं है आपकी? क्या उनके इर्द गिर्द जो सलाहकार मंडली है, आपने कहा उन्होंने कुंडली मार के बैठे हुए हैं वो, पर गांधी परिवार, Rahul Gandhi, priyanka gandhi, सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे, क्या वो भी वामपंथियों की उस विचारधारा से सहमत हैं क्या?
नहीं, वो नहीं है, बट जो बट जो अनफॉर्चुनेटली जो सारा डिबेट जिस तरह से स्ट्रक्चर हो गया है, अनफॉर्चुनेटली कांग्रेस टू लेफ्ट हो गई है।
सुनते क्यों नहीं वो?
कांग्रेस को दोबारा से सेंट्रिस्ट स्पेस ऑक्यूपाई करना पड़ेगा और कुछ लोग हैं कांग्रेस के अंदर जो है सेंट्रिस्ट। और एक चीज़ मैं एडवाइस दूंगा कांग्रेस पार्टी को, Rahul Gandhi जी को नहीं, क्योंकि Rahul Gandhi ji is very decent, troll ना करे लोगों को, it's not good.
okay Okay,
लोगों को ट्रोल करना, लोगों को लोगों के बारे में कहना, लोगों को अटैक करना, डिबेट में आप शालीनता से कीजिए, इसकी ज़रूरत बिल्कुल सेंटर में एक्सट्रीम लेफ्ट चली गई।
मतलब कांग्रेस को सेंटर में आना चाहिए। अभी एक्सट्रीम लेफ्ट चली गई है। ओके, और सेंटर में कैसे आएगी? 370 पे स्टैंड लेगी, राम मंदिर पे स्टैंड लेगी, कॉमन सिविल कोड पे स्टैंड लेगी?
स्टैंड लो। और इसका और इसका मतलब ये नहीं आप किसी के खिलाफ जा रहे हो। देखिए एक चीज़ है, कौन सा मुसलमान नहीं चाहेगा कि भारत में आज राम मंदिर बने, मुसलमान भी खुश है। और ये देश, ये दुनिया, मैं बत, मैं उस आगे की बात कर रहा हूँ, ये दुनिया का सबसे महान देश है।
रियली?
मैं बता रहा हूँ क्यों। अगर मैं राम मंदिर की बात करता हूँ क्योंकि इस वक्त वो टॉपिक में है, What was Ram मंदिर का एक्चुअल डिस्प्यूट, लीगल डिस्प्यूट क्या था?
हाँ,
टाइटल डिस्प्यूट, मंदिर मस्जिद का टाइटल डिस्प्यूट क्या था? टाइटल डिस्प्यूट था। और कौन सा एक लोकतांत्रिक मुल्क है जहां पे कोर्ट ने एक के एक के पक्ष में फैसला किया टाइटल डिस्प्यूट, पर दूसरा पक्ष जो लूजिंग है उसको पांच एकड़ जमीन दी
ठीक है, ओके, पॉइंट टेकन।
दिया ना।
हाँ,
ये दुनिया का सबसे महान मुल्क है। तो आप उस चीजों को हाईलाइट कर रहे हैं।
अगर तीन तीन सौ सत्तर का सपोर्ट हटाने का, राम मंदिर का सपोर्ट, कॉमन सिविल कोड का सपोर्ट, आप कह रहे हैं कांग्रेस इनको सपोर्ट करे?
370 मेरे भाई, 370 हटाने को सा, के साबुन की तरह घिस जाएगा तो नेहरू जी के शब्द थे ना, थे या नहीं थे?
हाँ हाँ बिल्कुल थे।
और घिसने वाले कांग्रेस ही थी ना।
हाँ,
तो अगर मोदी जी ने हटाया, कांग्रेस कहती कि जब भी एब्रोगेट होगा वो संवैधानिक तरीके से, हम तरीके से जो लोगों को हमने बंद किया, जो लॉकडाउन किया, जो उस वक्त पे कर्फ्यू किया, हम उसके खिलाफ है। 370 आप कॉन्स्टिट्यूशनली हटा दीजिए, खत्म हो गई बात। बट
सारा मुस्लिम आपको पता है नाराज हो जाएगा अगर कोई भी पार्टी, एक पार्टी अगर ये स्टैंड लेती है कि 370 सही है, राम मंदिर सही है, कॉमन सिविल कोड सही है, ट्रिपल तलाक पर बैन सही है।
देखिए देखिए देखिए, मैं दोबारा से कहता हूँ, मैं बहुत सारे मुसलमानों से, मैं कम से कम दिन में 300-400 मुसलमानों से मिलता हूँ।
हम्म
इंस्टेंट ट्रिपल तलाक की मैं बात कर रहा हूँ, ट्रिपल तलाक नहीं, ट्रिपल तलाक आज भी बैन नहीं है। इंस्टेंट ट्रिपल तलाक जो इन्होंने बैन किया, आप शराब पीकर अपनी पत्नी को व्हाट्सएप पे तलाक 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 दे दो, ये कहाँ पर इस्लाम में लिखा हुआ है? तो देखिए जो स्टैंड है, आप उसमें जो क्रिमिनलाइजेशन हुआ उसके खिलाफ आप लड़िए, बट इंस्टेंट ट्रिपल तलाक। बट बात इस वक्त नुआंसेस की है, आपको आपका नुआंसेस आके रखना है, चाहे 370 है चाहे राम मंदिर है। राजीव जी ने तो ताले खोले थे ना राम मंदिर के, शिलान्यास राजीव जी ने कराया था।
हम्म
तो अगर राम मंदिर का आज देखिए कांग्रेस ने किसी का पक्ष नहीं लिया, लेकिन आज अगर सुप्रीम कोर्ट ने एक डिस्प्यूट को सेटल किया तो मुस्लिम्स को भी तो रिहेबिलिटेट करना कांग्रेस का का, का फर्ज है आज भी।
पर तहसीन आप आप मानेंगे ना?
तो आप आपको क्यों लगता है, और आपको क्यों लगता है मुंबई का मुस्लिम, कर्नाटका का मुस्लिम को 370 से?
ओके, मतलब आप ये कह रहे हैं कि बीजेपी ने कांग्रेस को जो मुस्लिम पार्टी बना दिया था, ब्रांड कर दिया था, पर उसका नुकसान हुआ है ना।
वो गलत है, बिल्कुल हुआ है। कांग्रेस सेंट्रिस्ट पार्टी है, कांग्रेस सबकी पार्टी, मुसलमानों की भी पार्टी है, हिंदू की भी पार्टी है, क्रिश्चियंस की भी पार्टी।
लेकिन मुस्लिम भी छोड़ गया ना तहसीन, मुस्लिम भी छोड़ गया।
वो दिक्कत है। तो वो वही कांग्रेस को समझना होगा कि जहां मुसलमान को ऑल्टरनेटिव मिलता है कांग्रेस को वोट नहीं दे रहा है, तो कांग्रेस को समझना होगा।
हाँ,
तो क्यों हो रहा है ना, आपको
और सेंटर में आने से तो और मुस्लिम जाएगा।
सेंटर में आएंगे सब आएंगे कांग्रेस के साथ, बिकॉज कांग्रेस नेचुरली एक सेंट्रिस्ट पार्टी है।
हम्म
वो एक बड़े तंबू, एक बड़े टेंट की तरह है जहां पे सब समा सकते हैं।
ओके,
अगर मैं एक रिलीजियस एग्जाम्पल दूं तो माँ गंगा में जैसे सबके लिए जगह होती है, मैं कांग्रेस की तुलना माँ गंगा से नहीं कर रहा हूं, पर ठीक उसी तरह कांग्रेस एक माँ की तरह है जिसमें सबके लिए जगह है।
आपको नहीं लगता कैच 22 में कांग्रेस फंसी हुई है? इधर जाती है तो मुस्लिम भाग जाता है, इधर जाती है तो हिंदू भाग जाता है, इसीलिए वो बीच में,
कोई कहते क्यों जा... तो हमें मुसलमान और हिंदू की सियासत करनी नहीं है, हमें देश की सियासत करनी है मेरे भाई।
पर इन मुद्दों पर तो स्टैंड लेना पड़ेगा ना जब बीजेपी कहेगी आओ इधर खेलो।
मुसलमान मुसलमान और हिंदू के दुश्मन एक ही है, lack of opportunities, lack of jobs, lack of employment. मैं बीमार मुसलमान बच्चा भी पढ़ता पढ़ता है, बीमार हिंदू बच्चा भी पढ़ता है। मैं आपसे एक पूछना चाहता हूं बड़ी विनम्रता से, अगर हिंदू धर्म इतने खतरे में, इस्लाम इतने खतरे में, तो ओवैसी का बेटा तलवार लेते क्यों नहीं उतरता जमीन पर?
और अमित शाह जी के बेटे क्यों नहीं उतरते तलवार और त्रिशूल लेकर जमीन के ऊपर? क्योंकि कोई खतरे में नहीं है। ये पोलराइज कर रहे ओवैसी जी और बीजेपी ताकि कांग्रेस का वोट जाए, कांग्रेस सेंटर में आए और सेंटर की बात करे, कोई खतरे में नहीं है।
tehseen tehseen आप कांग्रेस पार्टी के इर्द गिर्द या उसमें Rahul Gandhi के इर्द गिर्द वामपंथियों को दोष देते हैं।
बिल्कुल देता हूं।
गांधी परिवार के खिलाफ एक शब्द नहीं बोलते आप, एक शब्द नहीं बोलते, कभी आलोचना नहीं करते आप, ना Rahul Gandhi की आलोचना करते, ना priyanka gandhi की करते, ना सोनिया गांधी की करते।
अभी अभी मैंने बताया क्या स्पीच नहीं, सोनिया जी की सोनिया सो बा, उस बात वो नहीं है, बात वो
मतलब आप उनसे परिवार से जुड़े हुए हैं, रिश्ता है, इसीलिए आप उनको टारगेट, बिल्कुल। और देखिए मैं टारगेट करने को नहीं गया, अब सपोर्टर है कांग्रेस के, ठीक है, पर आप बोलते हैं कि नहीं मैं तो दिल की बात कहता हूं।
नहीं, मैं बिल जहाँ गलतियाँ होती है, मैं गलतियाँ होती है मैं बताता हूँ, लेकिन मैं सोनिया जी की कभी भी आलोचना नहीं करूंगा, मैं उनको बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ। सोनिया जी के, के लिए जो शब्द मन में आता है वो एक, एक माँ की तरह है वो, तो मैं कभी भी माँ की आप आलोचना पब्लिकली नहीं करते, और मैं कभी भी, और उन्होंने इस पार्टी को सब कुछ दिया है सोनिया जी ने।
हाँ। नहीं, राहुल और प्रियंका को भी आप कभी कभी आप क्रिटिसाइज नहीं करते, कंस्ट्रक्टिवली क्रिटिसाइज भी नहीं करते आप।
हाँ, मैं करता हूँ कंस्ट्रक्टिवली क्रिटिसाइज, बिल्कुल करता हूँ। जैसे अभी मैंने स्पीच के बारे में कहा राहुल जी को नहीं कहना चाहिए, किया कंस्ट्रक्टिवली किया। मैं सोचता हूँ कि जो अभी पार्लियामेंट की बात की, जो नो अभी आपके सामने आपके शो पे किया, और एक और नहीं,
कौन सी स्पीच की बात कर रहे हैं? ओके ओके, क्या पनौती कहना चाहिए था Rahul Gandhi को, पीएम को? नहीं,
बिल्कुल नहीं कहना चाहिए। और हालांकि प्रधानमंत्री जी ने शुरू किया था, जिन शब्दों का प्रयोग प्रधानमंत्री जी ने किया था, और वो उनको भी शोभा नहीं देता उस पद को।
मूर्खों का सरदार कहा था।
और मैं एक चीज और कह दूं, प्रधानमंत्री जी ने काफी बार व्यक्तिगत तौर से सोनिया जी को भी टारगेट किया है और Rahul Gandhi जी को भी टारगेट किया है, बट राहुल जी को नहीं करना चाहिए, not for any other reasons, but एक व्यक्ति जो प्रधानमंत्री जी के कुर्सी पे बैठते हैं उसने नहीं करना चाहिए।
ठीक है, ओके, ठीक है, मैं आपसे और घुमा के पूछता हूं यही सवाल, तेलंगाना की जीत का श्रेय किसको मिलना चाहिए?
सबसे पहले वहां की स्टेट लीडरशिप को, सबसे पहले, उसके बाद आ, गांधी परिवार को, इसलिए कि साउथ इंडिया में खास करके तेलंगाना में मिसेस गांधी के प्रति एक सिंपैथी थी।
ओके, ठीक है, हाँ,
हम लोग ने एक सर्वे किया था, मेरा एक ऐप है, मेरे वेरियस बिजनेस के अलावा एक ऐप है जो हम लोग डेसिमेट करते क्या रिजल्ट्स आ रहे हैं, एक एग्जिट पोल ओपिनियन पोल जैसा।
हम्म,
हमारा जो सर्वे साइज था 8000 कुछ तो भी था, मुझे एग्जैक्ट नंबर याद नहीं है। करीबन 98% लोगों का reason for voting Congress was Sonia Amma.
ओ हाँ, करेक्ट, ओके, ठीक है, मान लिया, ठीक है, ओके, मैंने मान लिया, चलिए, ओके।
सोनिया अम्मा वो लिखित में दिया था लोगों ने, वेरीफाइबल।
और कर्नाटक क्रेडिट जीत का किसको मिलेगा?
तेलंगाना, कर्नाटका would Siddaramaiah, DK Shivakumar, organisation, then Priyanka ji and Congress.
और हिमाचल?
आपको, क्योंकि मैं आपके चैनल पर, आप शायद यकीन नहीं करेंगे, बट अगेन स्टेट यूनिट पर, बट वेरी इंपॉर्टेंट, प्रियंका जी के साथ राजीव शुक्ला। अगर राजीव शुक्ला वहां पर नहीं होते, मैं नहीं, मुझे कहने दो, अगर राजीव शुक्ला नहीं होते आप चुनाव नहीं जीतते।
ठीक है, ओके,
जो राजीव शुक्ला जी की भूमिका थी हिमाचल के अंदर,
ओके, ओके, ये तो फुल टॉस थे। अब आइए जरा हार पर बताइए, एमपी, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में हार की जिम्मेदारी किसे देंगे बताइए?
बिल, बिल्कुल लीडरशिप के साथ, आ, बिल्कुल स्टेट यूनिट के साथ लीडरशिप को, और वो ओबीसी का मुद्दा उठाना ही नहीं चाहिए था, और सनातन के जो गाली दी उसका नुकसान हुआ है कांग्रेस को, नो इफ एंड बट। अब देखिए, आप सोचिए, छत्तीसगढ़ में आपने ओबीसी चीफ मिनिस्टर दिया था, अगर आप ओबीसी रिजर्वेशन की बात कर रहे हो तो आपने तो ओबीसी चीफ मिनिस्टर दिया है, तो क्या उन्होंने जस्टिस नहीं,
ये डेस्परेट एक मेजर था क्या, डेस्परेशन था क्या कि कांग्रेस को यू टर्न लेना पड़ा?
रॉन्ग मूव था ये।
कभी ओबीसी के लिए जा, जाति गणना कभी नहीं मांगी कांग्रेस ने। Rahul Gandhi प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहे हैं हमसे गलती हो गई।
आ, अब इसमें मैं थोड़ा सा इसको एनालाइज करूंगा।
कास्ट सेंसस नेशनल मुद्दे के लिए ठीक है, स्टेट के लिए ठीक नहीं है।
ओके,
नेशनल मुद्दे के अंदर भी ये है कि मेरिट के ऊपर जिन लोगों को नहीं मिली कोई जगह, उनको मेरिट के ऊपर अगर हम चाहे, हम, हम चाहे और अगर हम कोशिश करें कि उनको अफर्मेटिव एक्शन हो, वो एक अलग चीज़ है। आज बीजेपी के लेबर मिनिस्टर ने कहा कि रिजर्वेशन होना चाहिए प्राइवेट सेक्टर में, आज का है, तो बीजेपी भी वही बात करती है। बीजेपी कह रहे हैं ना कास्ट सेंसस के खिलाफ है, बीजेपी इतने बड़े इसके खिलाफ है तो बता दे एक बार, एक बार तो स्टेटमेंट दे दे माननीय प्रधानमंत्री कि हम इसके खिलाफ है। Rahul Gandhi को टारगेट करना बहुत आसान है, प्रधानमंत्री जी बोले हम इसके खिलाफ है, प्रधानमंत्री बहुत कहते हैं ना मेरे चार ही कास्ट है, गरीब हो, एक, एक बार कह दे, सिर्फ एक बार प्रधानमंत्री जी मैं कास्ट सेंसस के खिलाफ हूं, बस एक बार प्रधानमंत्री,
अमित शाह ने बोल तो दिया कि हम नहीं है खिलाफ,
फिर, फिर Rahul Gandhi को टारगेट करें। पर ये मैं ये कह रहा हूं, ये यहां पर कांग्रेस फंसती है, यहां कांग्रेस, बीजेपी कहती, बीजेपी कुछ नहीं कहती, कांग्रेस फंसती।
पर आप फिर भी Rahul Gandhi की लीडरशिप पर कोई सवाल नहीं उठाते। कितने चुनाव हारे हैं Rahul Gandhi बताइए? बावन पर ले आए वो कांग्रेस पार्टी को, इतने सारे स्टेट्स हार गए, अब बचा क्या है कांग्रेस के पास?
और, और, और दो, हाँ, बावन पे ले आए, रिजाइन कौन किया?
तीन स्टेट बचे हैं। हाँ,
और, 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 और किसने रिजाइन किया?
कर दिया उन्होंने।
इसलिए मैं कांग्रेस में हूं, मैं तो बेबाकी से बोल सकता हूं, किसने और रिजाइन किया? हाँ। किसी और ने जिम्मेदारी। देखिए ये नहीं है कि माननीय प्रधानमंत्री अकेले बीजेपी को जीताते, उनके साथ एक टीम है जो सपोर्टिंग कास्ट का की भूमिका में रहती है, जो वेट उठाती है। फिर नीचे के लेवल पे एक टीम है जो ग्राउंड पे काम करती है। यहाँ पर सारा भार Rahul Gandhi पर आता है, which is unfair.
Okay,
Rahul Gandhi बेचारे एक अकेले लड़ते थे, किसने जिम्मेदारी? मैं ये ये तीन चुनाव, तीन राज्यों के चुनाव भी हार गए, किसने रिजाइन किया? बेचारे कमलनाथ को छोड़कर किसने रिजाइन किया? वो भी उनको कहा गया नहीं। किसने रिजाइन, किसने जिम्मेदारी ली? मैं आपसे पूछ रहा हूं। तो, तो हार Rahul Gandhi की, जीत Rahul Gandhi की नहीं। अमेजिंग। ये तो बीजेपी करे तो ठीक है, कांग्रेस में भी यही हो रहा।
कुछ लोग कहते हैं कांग्रेस डूबता जहाज है, इसीलिए एक एक करके आपने कहा ना सारे के सारे टैलेंटेड लोग छोड़ छोड़ के चले गए, बहुत चले गए, बहुत सारे चले गए।
नहीं, सारे नहीं जा रहे, बहुत चले गए, बट सारे
क्यों? इसका मतलब सबको लगता है कि अब कांग्रेस का कोई भविष्य नहीं है।
नहीं, ऐसा नहीं। कांग्रेस अब भी 2024 में भी अच्छा प्रदर्शन कर सकती है, 2024 में भी। शर्त है वो उन मुद्दों पे लड़े जो देश के मुद्दे हैं, जिन मुद्दों से लोगों को एक्चुअली फायदा होगा।
हम्म, ओके, ये आपने कहा था कि रियल इश्यूज पे आना चाहिए,
रियल इश्यूज, एम्प्लॉयमेंट। जब, जब बीजेपी राम मंदिर की बात करती है, हमें राम राज्य की बात करना चाहिए। राम राज्य क्या है? रघुकुल रीत सदा चली है, प्राण जाए पर बचन न जाए। क्या मणिपुर के बच्चे राम के बच्चे नहीं है? 100% हमारा डेट होने वाला है जीडीपी को, जो ये डेट का भार हमारे पे आने वाला, हम राम के बच्चे नहीं है।
पर रोकेगा कौन मोदी को? pm modi को कौन रोकेगा चौबीस में?
अगर एक टेक्टोनिक शिफ्ट होता है पॉलिटिक्स के अंदर, तब भी भाजपा को रोक सकते हैं। लेकिन इस वक्त मैं आपकी बात से बिल्कुल सहमत हूं कि बैकफुट पे है india alliance और कांग्रेस, इसलिए क्योंकि साउथ और ईस्ट में इनको लगता है कि सीटें आएगी, बट नॉर्थ की सीट और वेस्ट की सीट में बीजेपी प्ले में है और वहां पे 300 सीटें हैं। मैं मोटा मोटा एक राउंड फिगर बोला, 500 में 300 नॉर्थ और वेस्ट और 200 साउथ और ईस्ट पकड़ लो, प्लस माइनस।
हाँ ठीक है, ठीक है,
ये 300 में बीजेपी 90% जीतती है, लास्ट टाइम भी जीती।
करेक्ट,
आपने यहाँ पर जीत भी गए 60-70%, तब भी वहां पे 300 है ना उनके पास।
राइट,
जब तक इन 300 सीटों में आप 70, 80, 90 सीट पर नहीं आओगे, ये 200 प्ले में ही नहीं आते ना।
हाँ एब्सोल्युटली। तो क्या कोई पीएम फेस देने से Rahul Gandhi को आपको लगता है पीएम फेस बना दें तो narendra modi और राहुल की टक्कर होगी तो बेटर होगा?
पीएम फेस से ज्यादा पीएम फेस पे अगर अग्रीमेंट इस वक्त नहीं होता है, मैं वो समझ सकता हूँ, एक शैडो कैबिनेट दे दे।
हाँ।
मैंने कितनी बार ये बात कही है।
ओ।
आप सोचिए मानक जी, आपके शो पे Akhilesh Yadav versus Amit Shah, home minister, Sachin Pilot versus इनके उनकी तरफ से अगर कोई डिफेंस में राजनाथ सिंह जी, पीयूष गोयल वर्सेस मिलिंद देओरा।
हम्म। हम्म।
आप सोचिए केजरीवाल जी वर्सेस समथिंग किसी और मुद्दे के ऊपर, आप कितना अच्छा डिबेट होगा। पीयूष, बिल्कुल, यहाँ पीयूष गोयल जी कुछ कॉमर्स बोलते हैं, मिलिंद देओरा आकर पूछ देते हैं, वहाँ जयशंकर जी कुछ बोलते हैं, शशि थरूर आते बोलते हैं, वहाँ पर अमित शाह जी कुछ बोलते हैं, अखिलेश यादव जी कुछ बोलते हैं, वहाँ पर कुछ आ, आ, इन्होंने कुछ बोला, यहाँ पर स्टालिन साहब या उदयनिधि या जो भी स्पोर्ट्स के अनुराग ठाकुर को टेक ऑन कर रहे हैं।
ब्रिटेन की तरह एक शैडो कैबिनेट बना दें। अरे लेकिन उसके लिए कॉमन ग्राउंड पे तो आना पड़ेगा।
कॉमन हाँ तो को, को,
कॉमन ग्राउंड तो है ही नहीं वहां तो उदयनिधि स्टालिन क्या क्या बोल रहे हैं हिंदू धर्म के बारे में,
अब आप सोचिए ये बात,
क्या क्या बोल रहे हैं, मैं तो बोल भी नहीं सकता।
मैं मैं उस पर आता हूँ, बट सोचिए और ये और आप सोचिए, और india alliance,
डेंगू मलेरिया हिंदू धर्म को, और india alliance में है वो, और बाकी पार्टियां चुप खामोश।
आप सोचिए अगर ये बात किसी और धर्म के बारे में बोला गया होता तो, और क्या ये बोलना चाहिए? पॉलिटिकली इसका नुकसान हुआ, बट एक मिनट,
हुआ ना, आप मानते हैं ना, congress को भी हुआ?
congress को ही हुआ और किसको हुआ नुकसान? डीएमके डीएमके तो अपना पॉलिटिक्स कर लेगा तमिल, नुकसान तो congress को ही है हिंदी हाथ लेने में। बट एक मिनट पॉलिटिक्स को छोड़ देते बाजू में, मॉरली क्या आप कह सकते हैं किसी के बारे में कि वो डेंगू है, मलेरिया है, एचआईवी है, और हम आप उसको मिटाएंगे?
बिल्कुल नहीं, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली।
क्या आप यूरोप जाके मानक जूस के बारे में कह सकते हैं बात? जहां पर फ्रीडम ऑफ स्पीच एब्सोल्यूट है, आप जर्मनी में जाके कहो कि जूस डेंगू मलेरिया, आपको जेल में डाल के बेल नहीं मिलेगा, इतनी लिबरल डेमोक्रेसी है ना। आप कैसे सनातन के बारे, किसी के बारे में कह सकते
तो क्यों congress फिर ये सब सह रही है?
नहीं? तो उन्होंने उन्होंने बंद करवाया, बिल्कुल उन्होंने कहा, बट पब्लिक स्टैंड लेना चाहिए, और लिया, कमलनाथ ने लिया, सुरजेवाला ने लिया, पब्लिक स्टैंड इन्होंने लिया कि ये नहीं बोलना चाहिए,
पर नॉर्थ साउथ पर तो प्रवीण चक्रवर्ती का ट्वीट,
और नुकसान हो गया। उसके पहले रेणुका चौधरी मेरे साथ टीवी चैनल पे,
नॉर्थ साउथ, अरे congress पार्टी नॉर्थ साउथ कैसे कर सकती है?
बिल्कुल चालीस फीसद वोट मिला आपको उधर, सोचिए।
हाँ नॉर्थ में
तो ये ये लोग, इनका प्रॉब्लम पता है क्या है? ये जो मैं जिनको लेफ्ट लूनीज बोलता हूँ, ये अपने एक पैरेलल यूनिवर्स में रहते हैं और इनको समझ में नहीं आता वो 500 रीट्वीट जो उनको मिलने वाला है और 400 चाहने वाले जो ताली मारते हैं इस तरह की बेवकूफ़ी पे, वो congress के का नुकसान कर रहे हैं।
इमेजिन, यूपी बिहार वाले जो हिंदी बोलते हैं वो हमारे यहां टॉयलेट साफ करते हैं।
आप सोचिए, टॉयलेट साफ करते हैं। अच्छा आप सोचिए, आपने इतना सनातन को गाली दी इन लोगों ने, हिमाचल में जहां पर सरकार बनी थी, राजीव शुक्ला जी का की भूमिका थी, 90% हिंदू पॉपुलेशन है, 65% अपर कास्ट पॉपुलेशन है, उन्होंने आपको जीता कर लाया, जबकि प्रधानमंत्री जी वहां जाकर बोले मेरा दूसरा घर है।
हम्म हम्म
आप कह रहे हो उनको आप डेंगू मलेरिया एचआईवी कह रहे हो, मतलब क्या पॉलिटिकल सेंस है?
आपको लगता है, आपको लगता है डीएमके अगर ये सब बंद नहीं करती तो congress को उससे अलायंस तोड़, तोड़ लेना चाहिए?
मैंने एक मैंने मैंने एक जोक कहा था, मैं बहुत ट्रोल होने वाला हूँ, एक जोक कहा था कि चलो मैं कह देता हूँ आपको, अगर ये बंद नहीं करेगी ना तो जो मनीशंकर अय्यर congress के लिए करते थे, डीएमके india alliance के लिए कर रहा है, रोज ये हो रहा है। मैंने जो कहा बंद करना चाहिए भाई, बंद करो, बात करना, ये बंद करो।
हाँ हाँ।
और देखिए उनकी पॉलिटिक्स अलग हो सकती है।
हम्म।
बीजेपी भी हिपोक्रिटिकल है। ये डीएमके और एआईडीएमके कल बीजेपी को बोले ना वापस आ जाओ, ये बीजेपी भाग कर जाती है अलायंस करी।
हाँ।
बीजेपी में कोई दूध की धुली हुई नहीं पार्टी है, वो भी बट फैक्ट है कि वो प्रोपोगेट ज्यादा हो रहा है सोशल मीडिया की, की दुनिया में और आपका नुकसान।
कौन कौन सी ऐसी पार्टी हैं जिससे आपको लगता है कांग्रेस को गठबंधन नहीं करना चाहिए, या कौन कौन से स्टेट्स हैं जहां पर नहीं, और कोई है क्या?
नहीं नहीं, मैं मैं ये नहीं मैं मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि डीएमके से गठबंधन नहीं करना चाहिए, इन चीज़ों को बंद करना चाहिए। जो जो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम है जैसे आपने बनाया या जो विजन डॉक्यूमेंट है उसमें इन चीज़ों के लिए जगह नहीं होनी चाहिए।
ओके ठीक है, ओके। पर कौन से ऐसे स्टेट्स हैं जहां आपको लगता है कांग्रेस को अकेले लड़ना चाहिए? है कोई ऐसे स्टेट्स अकेले लड़ना चाहिए?
महाराष्ट्र, हाँ, एनसीपी के साथ तो बिल्कुल नहीं।
ओ
एन, अगर महाराष्ट्र में किसी ने कांग्रेस को डिस्ट्रॉय किया या एनसीपी ने डिस्ट्रॉय किया, ये एनसीपी आप खुद देखिए, खुद फडणवीस जी ने कहा कि पवार जी तो हमको सपोर्ट करने के लिए थे।
ओके, हाँ।
<laughs> अच्छा, ये सारा ना जो आप लोग दिल्ली मीडिया में देखते हो एनसीपी का, ये आप लोग अब देखते हो, ये मैं 2008 से देखते आया हूँ।
हाँ। हाँ।
ये 2008 में पूना के अंदर एक चीज पवार सर और अजीत पवार सर ने किया था, पूना पैटर्न, जबकि कांग्रेस सरकार में थी केंद्र में, स्टेट में और सिटी में विद एनसीपी। एनसीपी ने कांग्रेस को बाहर रखने के लिए बीजेपी और शिवसेना के साथ 2008 पूना पैटर्न।
हाँ, यस यस यस।
तो ये तो अच्छा, एनसीपी की जितने नेता कहां से, बीजेपी से आए कांग्रेस से आए? ये जब देखो कांग्रेस, वो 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 जो हमारे एक केरला के लीडर को भी ले गए, चाको जी, हाँ।
अब अब शरद पवार को अब शरद पवार को देखिए ना, गौतम अदानी के मुद्दे पर क्या स्टैंड लिया उन्होंने, और बार बार मिलते हैं वो अदानी जी से, जबकि Rahul Gandhi अदानी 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 पूरा टाइम बोलते हैं।
लेकिन मेरा तो, तो यहाँ पे भी मेरी थोड़ी सी डिफरेंस है कांग्रेस के साथ, किसी को भी व्यक्तिगत तौर से टारगेट बनेगा नहीं मुद्दा, क्योंकि व्यक्तिगत टारगेट इस देश को पसंद नहीं है।
तो अदानी मुद्दा नहीं है,
आ, वो व्यक्तिगत किसी को आप आप क्रोनी कैपिटलिज्म के बारे में बोलो, बट किसी को व्यक्तिगत टारगेट मत करो।
ओके, बैकफायर करता है,
मुझे लगता है मुझे लगता है बैकफायर करता ही नहीं, देश का मुद्दा है ही नहीं, आपको उसका डिविडेंट नहीं मिलता है ना।
राइट राइट ओके।
क्या डिविडेंट मिलता है आपको? आदमी को क्या फर्क पड़ता है? आदमी को अपनी नौकरी चाहिए।
तो पीएम फेस या बनना चाहिए आपको लगता है राहुल को बनना चाहिए मोदी जी के सामने, या बिना पीएम फेस के जाना चाहिए india alliance को, shadow cabinet?
shadow cabinet, Modi ji कितने Modi ji कितने सवालों का जवाब देंगे? हर चीज का जवाब मोदी जी थोड़ी ना देंगे। वो अलग चीज है, वो कहते हैं नल में जला है तो मोदी जी की वजह से, मणिपुर जल रहा है तो मोदी जी की वजह नहीं है, वो अलग चीज है।
पर पर क्या पर क्या Rahul Gandhi को अमेठी में दोबारा जाकर चुनाव लड़ना चाहिए,
I am not sure कि उनको इस वक्त उनकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, लेकिन यूपी में बिल्कुल गांधी परिवार को उतरना चाहिए, चाहे फिर वो राहुल जी हो, प्रियंका जी हो, सोनिया जी हो, या
उतरना चाहिए ना? प्रियंका भी हो, कुछ लोग कह रहे हैं प्रियंका को मोदी जी के सामने उतर जाना चाहिए वाराणसी में, नहीं
नहीं, मुझे नहीं लगता। इससे क्या, ये खाली ये खाली नहीं नहीं बलि का बकरा नहीं, शायद नहीं, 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 क्यों मोदी जी भी हार सकते हैं, ऐसे थोड़ी कि मोदी जी इनविंसिबल है, <laughs> ऐसा नहीं है।
बलि का बकरा बना रहे हैं, शहीद करना चाह रहे हैं प्रियंका को।
बट मुझे लगता है आपके, देखिए ये यही नुकसान प्रियंका जी का यूपी में हुआ ना, आपने उनको उतार दिया यूपी में जनरल सेक्रेटरी, ना संगठन, ना मीडिया, ना रिसोर्सेज, ना इर्द गिर्द सरकार, आपने उनको उतार दिया।
हाँ हाँ।
आप उस वक्त उनको मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में उस वक्त के चुनाव में आपको ज्यादा डिविडेंड मिलता। तो ये
कांग्रेस अध्यक्ष के तौर पर खड़गे ठीक है अभी, मल्लिकार्जुन खड़गे
इस वक्त तो ठीक कर रहे और अच्छा काम करें।
ठीक है।
और मोदी जी को डिफिकल्ट होता है खड़गे जी को अटैक करना, आप सोचिए, क्योंकि जो मोदी जी जिस चीज़ पे मोदी जी देश का ध्यान भटक देते कि मुझ पे अटैक हुआ, मैं मेरे पे इतने सारे जुल्म हुए।
ओ
खड़गे जी उनसे भी ज़्यादा टायरिंग सर्कमस्टेंसेस से आते हैं और भी गरीब परिवार से आते हैं और भी उनके साथ भेदभाव हुआ है।
हम्म।
तो मोदी जी को खड़गे जी पे अटैक करना बहुत मुश्किल होता है।
तो क्या खड़गे वर्सेस मोदी बनाना चाहिए इस लड़ाई को?
मुझे नहीं लगता कि किसी को पर्सनल करना चाहिए प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ मुद्दों पर और संविधान पे।
नहीं, मुद्दों पे लड़ना चाहिए।
लेकिन मोदी जी को और एक व्यक्ति से लड़ाई करने की बहुत मुश्किल होती है, प्रियंका जी, उनको भी अटैक नहीं कर पाते। अभी उनका नाम डाला ईडी चार्जशीट में, बट इसलिए because he can not attack her personally, क्योंकि महिलाओं को अटैक करने में हमेशा भाजपा का नुकसान हुआ है।
हाँ।
चाहे वो हाल में आपने टीएमसी के विरुद्ध देखा वेस्ट बंगाल में सोनिया जी को जो पर्सनल अटैक्स हुए थे, तो मोदी जी को इन दोनों लोगों को, कांग्रेस के मैं लोगों की बात कर रहा हूँ, पर्सनली व्यक्तिगत अटैक करने में उनको मुश्किल होती है। राहुल जी को वो कर लेते हैं, बट वो कभी भी आप देखो सोनिया जी को, अभी प्रियंका जी को और खड़गे जी को अटैक नहीं करते पर्सनली। और वो उन्होंने इसे सीखा है, जो मिस्टेक उन्होंने वेस्ट बंगाल में किया दोबारा उसे सीखे।
ओके, आपने कहा कि अभी बहुत सारे इररेलेवेंट मुद्दों पर कांग्रेस पार्टी चली जाती है।
हाँ।
लगता है आपको हाल में जो चौदह एंकर्स को बॉयकॉट किया था वो भी गैर जरूरी था, कोई जरूरत नहीं थी उसकी?
हाँ, बिल्कुल। हमारी पॉलिटिकल लड़ाई एंकर्स से नहीं, हमारी पॉलिटिकल लड़ाई बीजेपी से। और मैं ये चीज़ कह सकता हूँ, किसी की कोई भी एंकर का कोई भी स्टैंड व्यक्तिगत हो, उसको दूसरा व्यक्ति चाहिए अपनी बात रखने को। आप जाइए और अपनी बात रखिए, आप उस एंकर से बात कीजिए, आप उससे दरख्वास्त कीजिए, आप उससे बोलिए, आप चैनल से बोलिए, बट बॉयकॉट करना मुझे लगता है कांग्रेस को शोभा देता है। कांग्रेस ने हमेशा एंगेज किया है। हमें इनसे थोड़ी ना लड़ाई, उन चौदह लोगों से हमारी क्या लड़ाई थी? उन्होंने क्या, हमारी लड़ाई बीजेपी से पॉलिटिकल, हमें बीजेपी को रोकना।
पर आजकल लड़ाई ऐसी हो गई है ना, ऐसा लगता है गांधी परिवार और बीजेपी, नई बीजेपी टॉप लीडरशिप, उनके बीच जैसे जानी दुश्मनी हो गई है, खासतौर से गांधी परिवार और narendra modi और अमित शाह।
बट बट आप मुझे बताओ गांधी परिवार,
आप मानते हैं ना ये बात? तो अब वो राजनीतिक विरोध नहीं रह गया है, ऐसा लगता है दुश्मन लड़ रहे हैं। तो
बट मुझे बताओ आप जेन्युइनली बोलो, प्रियंका जी या सोनिया जी ने क्या पर्सनल बोला है मोदी जी या अमित शाह जी के बारे में? हालांकि वो हमेशा जाइब लेते हैं।
नहीं, जैसे बीजेपी सपोर्टर कहते हैं ना कि गुजरात दंगों के समय narendra modi को कैसे उन्होंने एसआईटी के सामने पेश करवाया, अमित शाह को जेल भेजा, तो वहां से रिश्ते खराब ऐसे हुए कि हम जाहिर है।
हाँ, ये अच्छी बात है। तो एक मैं, हाँ, तो सबसे पहले ये बात फैक्ट है और आप फैक्ट चेक करना इसको। सबसे पहले सोनिया जी की आलोचना किस बात पे होती है मोदी जी को लेकर? मौत का सौदागर। सबसे पहला मौत का सौदागर मोदी जी ने कांग्रेस और सोनिया जी को कहा था दो हज़ार दो में गौरव यात्रा के दौरान। सोनिया जी ने दो हज़ार सात में कहा था। वो अलग बात है कि कांग्रेस ने उसको, वो कांग्रेस, एक 99% कांग्रेस लीडर्स को भी ये बात पता नहीं होगी। अब ये प्रॉब्लम है कांग्रेस की, ये प्रॉब्लम है। सबसे पहले मोदी जी ने कहा था, तो जो सोनिया जी के लिए गलत है वो मोदी जी के लिए सही कैसे हुआ?
ओके ओके।
ये देख, देखो प्रॉब्लम क्या है इसमें, पॉलिटिकल बात करते हैं। मोदी जी पे जो अटैक्स होते हैं मोदी जी उसको घुमा सकते हैं, कांग्रेस वो नहीं घुमा पाती है।
इस देश में तहसीन क्या मुस्लिम होना मुश्किल हो गया है? क्योंकि बहुत सारे नेता बोलते हैं मुसलमानों के लिए तो यहाँ बहुत मुश्किल हो गया है, कैसा देश हो गया है ये, यहाँ तो मुसलमान जी नहीं सकता, अत्याचार हो रहे हैं।
बिल्कुल नहीं।
राहुल भी जाकर विदेश में कह रहे थे माइनॉरिटीज के लिए बड़ा मुश्किल हो गया है।
तो इसका, इसके दो भाग हैं।
क्या हेट बढ़ा है? जी। क्या हेट मेन स्ट्रीम हुआ है? कुछ हद तक हाँ हुआ है। जो चीज़ लोग नहीं कहते थे पहले वो अब जुबान पे लाते हैं। बिल्कुल। क्या इस वक्त हमारे मुल्क में एक जेनोसाइड हो रहा है या कुछ हो रहा है? ऐसा नहीं है। तो ये दोनों चीज़ में अंतर है।
ओके।
बट ये बात ज़रूर है कि बीजेपी हेट को एनकरेज करती है कुछ हद तक, क्योंकि उसका उनको लगता है पॉलिटिकल फ़ायदा मिलता है। बट क्या मुसलमान खतरे में इस वक्त, क्या मुसलमान की ज़िंदगी, हाँ पॉलिटिकली उनको दिक्कत हो रही है कि पॉलिटिकली वो आइसोलेटेड है मुसलमान। लेकिन मैं मानता हूँ कि पिछले, अगर आप देख लीजिए, और इसके लिए मैं श्रेय Rahul Gandhi को देता हूँ, पिछले एक डेढ़ साल में मुसलमान खुलकर बाहर आए पॉलिटिकली, और ख़ास करके भारत जोड़ो में, जब जहाँ राहुल जी के साथ हर वर्ग के लोग, हर कैटेगरी के लोग चल रहे थे खुलेआम। आप सोचिए जम्मू एंड कश्मीर में पॉलिटिकल लोग सड़क पे निकल रहे हैं लाखों की भीड़ में।
आप तहसीन, आप मुस्लिम हैं, आप प्रैक्टिस करते हैं रिलीजन?
नहीं, मैं एथिस्ट हूँ, बट हाँ ऑफकोर्स मैं आ, हम लोग नहीं, बट मैं बट मैं पैदा तो मुसलमान रिलीजन में, मेरी मम्मी ऑफकोर्स फॉलो करती है,
मतलब नास्तिक हैं, नहीं मानते आप?
ओके।
शहजाद भी करता है।
ओके। और कांग्रेस पार्टी में आप, मतलब कांग्रेस पार्टी के सपोर्टर आप हमेशा रहेंगे, आपने ये सोचा है क्योंकि मेरे खून में कांग्रेस है, मरते दम तक?
हंड्रेड परसेंट मर, मरते दम तक। अगर मैं लास्ट मैन स्टैंडिंग हो, मैं प्रियंका जी के साथ खड़ा रहूंगा, लास्ट मैन स्टैंडिंग, कोई हो ना हो मैं उनके साथ खड़ा रहूंगा। और मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे जेन्युइनली, ये नहीं कि मैं because I am married to Monica, मुझे जेन्युइनली कुछ नहीं चाहिए, मैं कुछ नहीं चाहता हूँ, मैं सिर्फ कांग्रेस को ही सपोर्ट कर। मैं कितनी बार होता, मैं मैं मैं
आपने प्रियंका का नाम क्यों लिया, राहुल का क्यों नहीं लिया?
प्रियंका के साथ मैं, मैं नहीं, मैं इमोशनली उनको एक लीडर की तरह देखता हूँ, कनेक्ट होता हूँ।
क्योंकि रिश्ता भी है आपसे। अच्छा, ओके।
और राहुल का मैं इसलिए नाम लिया क्योंकि ऑलरेडी कांग्रेस के अंदर वो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है।
अब मान लीजिए प्रियंका ने कहा कि तहसीन 24 का चुनाव आ गया है, यहां से लड़ जाओ,
मैं प्रियंका जी या राहुल जी की कोई भी बात को नहीं टालूंगा। Mine is not to question why.
नहीं टालोगे? Rajya Sabha जाने को कहा तो चले
नहीं, राज्यसभा नहीं, मैं राज्यसभा, मैं थोड़ी राज्यसभा, मैं लोकसभा मटीरियल हूँ, राज्यसभा इम्पॉसिबल, इम्पॉसिबल।
ओके।
फिर मैं डिक्लाइन करूँ, वो decline, but mine is not to question why, mine is but to do or die.
Oh Okay.
I will never question why. But Rajya Sabha, अगर राज्यसभा है तो मेरी सलाह है महाराष्ट्र से अगर देना है तो केपेबल व्यक्ति को दो, मिलिंद देवरा को
इनकी इनकी लव स्टोरी के बारे में आपने जब से शादी हुई या जब आप मोनिका से मिले तब आपने सुना होगा प्रियंका और रॉबर्ट की कैसे हुई थी, कुछ शेयर करना चाहते हैं?
बट वो पर्सनल है, वो वो नहीं, वो उनके पर्सनल।
मैं मैं जब जाहिर है मैं रॉबर्ट वाड्रा का इंटरव्यू करूंगा और मैं उनसे जरूर पूछूंगा, लेकिन आपने भी कहानियां सुनी होंगी, जो कहानी आप शेयर करना चाहते हो?
बट मैं, हाँ, बट मैंने मैंने तो आप उनसे पूछिए, हाँ उनसे पूछिए, हाँ मैंने दो दोनों से नहीं, मैंने दोनों, बट बट मैं एक चीज़ बहुत एडमायर करता हूँ कि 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 they are an amazing couple and they are an amazing family unit, ये मैं बहुत एडमायर करता हूँ।
नहीं? हाँ।
uh, मैं जेन्युइनली इसलिए नहीं, अगेन क्योंकि मैं मोनिका को मैरिड हूँ, they are very nice as people, और इसी का तो मुझे बुरा लगा कि शहजाद ने उनको अटैक किया। They are very nice as people, चाहे वो प्रियंका जी हो, रॉबर्ट जी हो, और बहुत नॉर्मल कपल की तरह है।
okay.
तो इतना प्यार है दोनों के बीच में, it's it's amazing, it's small small thing जो आपको देख सकते हैं। मैं पर्सनल चीज़ बोलना नहीं चाहता हूँ।
हाँ।
और उनके लव स्टोरी के बारे में मुझे खुद प्रियंका जी ने बताया था, मुझे मोनिका को एक दिन वो बता रही थी, तो मैं ऑफकोर्स और रॉबर्ट से पूछ लीना, but they are they are such an they are just like any normal people and I love that about them.
राइट Right.
तो you can normally laugh, joke, एवरीथिंग जो नॉर्मल एक परिवार में होता है वही उनके साथ होता
अच्छा, अब मैंने ये तो शहजाद से भी पूछा था, ये पूना वाला की क्या कहानी है?
है। जी।
क्योंकि बहुत सारे लोग समझते हैं अरे ये तो ये वो पूना वाले होंगे, वो जो अरबपति <laughs> शुरू से थे, क्या ये वही हैं या फिर ये अच्छा ये कहाँ से आए हैं, दोनों भाई हैं और छा गए सब जगह ये दोनों?
अरे नहीं नहीं नहीं, but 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 they friends, but they friends, but वो लोग फ्रेंड्स हैं।
ओके,
हाँ, आ, हम लोग ओरिजिनली पूना से हैं। पूना से हम आए दिल्ली।
हम्म, कब आए थे?
हम 2008 नौ नौ में, शहजाद आठ में आया, मैं नौ में आया।
ओके, पढ़ाई के लिए?
नहीं, शहजाद इंटर्नशिप के लिए आया।
ओके,
वो मनीष तिवारी के साथ इंटर्नशिप किया, सी एन एन में किया, सी उस टाइम राजदीप सरदेसाई चलाते थे, और इसके साथ किया, और फिर उनके बाद राजीव जी के साथ किया उन्होंने, शहजाद ने इंटर्नशिप किया।
राइट राइट,
मैं आया 2008 में, 2009 में। 2008 में मैं कॉमनवेल्थ यूथ गेम्स के साथ पूना में इन्वॉल्व था, कलमाडी जी के साथ।
कलमाडी जी के साथ आपने काम किया ना? हाँ,
वो उनके बच्चे मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, हम लोग पारिवारिक संबंध है, आ, पहले से था, अगेन बियॉन्ड कांग्रेस पारिवारिक संबंध थे, सिर्फ कलमाडी जी से ना, उनके पूरे परिवार से।
okay,
मेरे डैड और उनके जो कलमाडी जी के भाई वगैरह थे, क्लोज फ्रेंड्स थे, और उनके बच्चे मेरे से बड़े, लेकिन हम लोग बहुत क्लोज थे। 2008 कॉमनवेल्थ गेम्स हुआ, 2009 चुनाव हुआ, मैंने चुनाव में उनकी बहुत मदद की थी, उस टाइम कैंपेनिंग किया था। तो उस वक्त सोशल मीडिया नया नया शुरू हुआ था नौ में, फेसबुक ट्विटर था भी नहीं, तो मैं सारा हैंडल कर रहा था।
right,
हम लोग जीत गए पूना के अंदर, कांग्रेस जीत गए दिल्ली के अंदर। फिर मैं दिल्ली आया, फिर वो चाहते थे कि जो पूना की टीम है वो दिल्ली में इन्वॉल्व हो कॉमनवेल्थ गेम में, लेकिन मैं इन्वॉल्व नहीं होना चाहता था क्योंकि मैं बाकी अब वापस अपनी लाइफ में बिजी था, दिल्ली पूना में कर रहा था, शहजाद दिल्ली के अंदर था, वो कमिटेड था, और वो कमिटेड कांग्रेस को भी उस वक्त, कांग्रेस मतलब उस आइडियोलॉजी को उस वक्त कमिटेड था, आज भी that's how we start.
okay, that's how you started. मैंने सुना आपने तेजस्वी के साथ भी कुछ काम किया था?
हाँ, तेजस्वी की हेल्प की ना, जब वो, जब लालू जी जेल के बाहर आए, जो उन्होंने पूरा पहला रैली किया था, ऑपोजिशन का रैली, सब कुछ मैंने ऑर्गेनाइज किया था, सोशल मीडिया।
हाँ,
उस वक्त सरकार जस्ट गिरी थी, नीतीश जी वहाँ चले गए थे, ऑपोजिशन रैली थी, ममता जी सारे आए थे, सब कुछ मैंने ऑर्गेनाइज किया था वो पटना के अंदर।
ओके ओके ओके।
बहुत दिक्कत हुई थी।
और आप कुछ बिजनेसेस भी चलाते हैं, उसके बारे में कुछ शेयर करना चाहते हैं?
हाँ, अभी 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 मैं बिजनेस थे, अब नहीं।
कुछ रेस्टोरेंट्स चलाते हैं? थे, अब बंद कर दिया?
हाँ, क्योंकि आ, क्योंकि अब मैं सिर्फ इन्वेस्टमेंट्स करता हूँ as an investor.
Okay, right,
I only invest in businesses. मुझे डे टू डे बिजनेसेस चलाना नहीं, because it it is it takes too much of time and I don't want that to be the focus. So I want to do investments. तो वो मेरा बहुत अच्छा चल रहा है, my investments, my venture capitalism, और लोगों से मिलना, अलग अलग चीज़ें उसमें अलग अलग, जिसको जो भी बिजनेस करना है, but I don't want to run the businesses anymore personally.
okay okay, all right Tehseen, अब इस इंटरव्यू का rapid fire round.
Done. Gift hamper क्या मिलेगा?
<laughs> कोई गिफ्ट नहीं है, <laughs> कोई गिफ्ट नहीं है।
अरे हैम्पर ये नहीं होता, हैम्पर के बिना हम नहीं करते रैप। हमें हमें
<laughs> अच्छा, देखते हैं कि आप जवाब कैसे देते हैं।
डन।
छोटे जवाब देने हैं एकदम, या एक एक वर्ड या एक सेंटेंस, ठीक है, और ज्यादा टाइम नहीं लेना है।
हाँ ठीक है, वन वर्ड,
All right, Tehseen, rapid fire round में पहला सवाल आपके लिए, पहले क्या आता है, परिवार या देश?
done done. देश,
पहले क्या आता है, धर्म या देश?
देश,
मुसलमानों के लिए इस देश में पहले क्या आना चाहिए, धर्म या देश?
संविधान, देश,
ओके, संविधान, ऑल राइट, मतलब देश।
देश, देश, संविधान, देश,
ओके ओके। मुसलमानों के लिए पूरी दुनिया में सबसे अच्छा देश रहने के लिए कौन सा है?
भारत। और इसमें एक लाइन ऐड कर दूं, मान लो पाकिस्तान ने सीए जैसा कानून बनाया, मान लो, और कहा जो भी मुसलमान यहाँ पे पीड़ित है पाकिस्तान आ जाए, कितने मुसलमान जाएंगे पाकिस्तान?
हाँ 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 <laughs> कोई नहीं जाएगा।
और भारत ने निकाला एक कानून, हिंदू छोड़ दीजिए, जो भी मुसलमान वहां पीड़ित है आ जाए, उसका आंसर वहीं पर हो गया।
हाँ, सारे आ जाएंगे। <laughs> ओके, देश का सबसे बड़ा मुस्लिम नेता आप किसे मानते हैं?
मौलाना अब्दुल कलाम आजाद।
आज की तारीख में कोई है?
आज की तारीख में सलमान खुर्शीद बहुत अच्छे नेता है।
ओके, ओवैसी को नहीं मानते आप?
कौन?
ओवैसी?
वो बीजेपी के नेता है, वो मुसलमान नेता नहीं है, वो बीजेपी के नेता है।
मुसलमानों के लिए बेस्ट पार्टी कौन सी है जो उनके लिए सबसे अच्छा काम कर सकती है?
congress एंड बीजेपी बोथ, अगर दोनों यूनाइट होकर मुसलमान को भारतीयों की तरफ ट्रीट करो।
मुसलमानों से सबसे ज्यादा नफरत करने वाला कौन सा नेता है इस देश में, या सबसे ज्यादा आग उगलने वाला?
ओवैसी जी, जी, वो मुसलमानों का नुकसान करते हैं, वो मुसलमानों का नुकसान करते हैं।
मुसलमानों के खिलाफ? ओ, बीजेपी का?
आप कितने, आप सॉरी मैं एक लाइन इसमें बोलूंगा, ये मैं दोबारा से वो सेंटेंस बोलूंगा, अगर अगर इस्लाम इतने खतरे में तो ओवैसी के बच्चे आ जाए ना जमीन के ऊपर लड़ने के लिए।
हाँ, ओके ओके। बीजेपी का सबसे उदारवादी नेता कौन सा है?
बहुत है, बट नितिन गडकरी बढ़िया, I really like Vajpayee ji, but not Nitin Gadkari.
गडकरी जी। okay, और पुराने में Vajpayee ji?
I think I think prime minister भी वैसे अगर देखा जाए तो अगर वो पॉलिटिकल नहीं है तो फिर उनका दिल बड़ा होता है, बट पॉलिटिकल होते फिर वो
Okay, Gadkari ji. ओके, देश का बेस्ट प्रधानमंत्री आपको किसे मानते हैं अब तक का?
जवाहरलाल नेहरू नंबर वन, नंबर टू मनमोहन सिंह जी।
ओके, देश का बेस्ट मुख्यमंत्री आप किसे मानते हैं अब तक का?
बेस्ट मुख्यमंत्री जो अब हमारे बीच नहीं रहे, Vilasrao Deshmukh ji, brilliant chief minister.
हाँ, चीफ मिनिस्टर। ओ, Maharashtra। Okay, और बीजेपी में?
बीजेपी के बेस्ट चीफ मिनिस्टर को मुश्किल है, शिवराज सिंह चौहान जी, पर उनको निकाल दिया। <laughs> Shivraj Singh Chauhan best chief minister है, टेरिफिक चीफ मिनिस्टर।
आपने जो I know what you just did today. Okay, देश का सबसे अच्छा बोलने वाला नेता कौन सा है? सबसे अच्छा भाषण कौन देता है?
सबसे अच्छा इंग्लिश में Shashi Tharoor, very good speeches.
Okay Okay,
Hindi के अंदर काफ़ी नेता है बहुत अच्छा भाषण देते हैं, बट uh, आजकल मैं इम्प्रेस्ड हूँ हमारे uh, uh, सचिन पायलट बहुत अच्छी स्पीच देते हैं, और priyanka gandhi, priyanka gandhi हिंदी में कमांड उनकी हिंदी में बहुत अच्छी।
हाँ, सचिन पायलट. Oh, okay okay, all right, okay. BJP का बेस्ट प्रवक्ता किसे मानते हैं?
सुधांशु त्रिवेदी एंड शहजाद या पवन खेड़ा।
ओके, एन शहजाद। congress का बेस्ट प्रवक्ता किसे मानते हैं? पवन खेड़ा। शहजाद को 10 में से कितने नंबर देंगे प्रवक्ता के तौर पर?
साढ़े आठ डेढ़ इसलिए काट रहा हूँ कि कभी कभी वो पर्सनल होता है, अगर वो ना हो पर्सनल तो ही उसके उससे ज़्यादा फैक्ट्स कोई नहीं ला सकता, शायद सिवाय सुधांशु जी के।
ओके, ठीक है, ओके। देश का सबसे बहादुर नेता कौन है?
Rahul Gandhi without doubt,
सबसे ईमानदार नेता कौन है?
not Kejriwal.
<laughs>
नॉट केजरीवाल जी। ईमानदार सभी सभी रिलेटिवली ईमानदार है।
ओके ओके और congress को इस बार कितनी सीटें आएंगी तहसीन लोकसभा में?
अगर मेरे फॉर्मूला पर चले तो one six one seventy one eighty सीटें अगर मेरे फॉर्मूला पे चले तो।
170, 180। बीजेपी को कितनी आएंगी?
अगर congress को 170 आई तो फिर बीजेपी को उतनी नहीं आएगी।
<laughs> फिर भी हाँ।
बट इस वक्त इस वक्त अगर देखा जाए तो फिलहाल लग रहा है कि बीजेपी लीड में 220 230 आराम से पार कर लेगी।
ओ, अगला प्रधानमंत्री कौन है?
देखिए, अगर बीजेपी 250 क्रॉस करती है, ये जो रूल्स है ना 75 इयर्स का, ये मोदी जी को अप्लाई नहीं होंगे।
हाँ। हाँ। तो बनेंगे ना,
अगर अगर बीजेपी क्रॉस करती है, रूल उनको अप्लाई नहीं होगा।
उसके बाद प्रधानमंत्री कौन बनेगा 29 में?
उनतीस में बनेंगे, चुनाव होगा, अब जो इलेक्शन कमीशन हो रहा है, बट नहीं, जोक्स अपार्ट, उनतीस की बात उनतीस में इस वक्त अगर अगर बीजेपी जीतेगी मोदी जी बनेंगे और पूरा टर्म निकालेगा, कोई बीच में रिटायर नहीं करेगा मोदी जी,
ओके ओके क्या यो ओके क्या योगी जी कभी पीएम बनेंगे?
कोशिश करेंगे वो, लेकिन अमित शाह जी,
अरे आप तो Congress Supporter है, आप तो खुल के बोल सकते हैं, बीजेपी वाले नहीं बोलते इस पर।
देखिए योगी जी अमित शाह जी के बीच में कंपटीशन होगा प्राइम मिनिस्टर के लिए।
ओके ठीक है। क्या क्या राहुल कभी पीएम बन पाएंगे?
मैं चाहता हूँ वो पीएम बने।
राहुल और प्रियंका में बेहतर नेता कौन है?
स्पीचेस प्रियंका जी के बेटर है, राहुल जी मुझे लगता है ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशनली और ग्राउंडेड है और एम्पैथेटिक है।
ओके बेस्ट congress प्रेसिडेंट कौन रहा है
ओवरऑल
ओवरऑल अब तक?
इंडिपेंडेंस के बाद अगर माना जाए, अगर इंडिपेंडेंस के बाद कहा जाए तो इंदिरा गांधी जी, क्या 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 प्रेसिडेंट थे।
हाँ अभी अभी रिसेंट में भी आप। इंदिरा गांधी। अगर सोनिया और राहुल में और खड़गे जी में से चुनना हो तो
जेन्युइनली मैं सोनिया जी को चुन, चुनूंगा क्योंकि दस दस साल जिस तरह से उन्होंने यूपीए चलाया, इट वाज अनबिलीवेबल।
क्या रॉबर्ट वाड्रा को चुनाव लड़ना चाहिए?
मेरी अगर बात माने तो हाँ लड़ना चाहिए, बिकॉज वो वाकई वो कंट्रीब्यूट करते हैं। वो एक्चुअली मैं एक चीज़ उनके बारे में कहूँगा, वो आप उनको पूछ लेना, वो इतना चैरिटी करते, इतना काम करते, कभी भी कोई उनको uh, वो उनकी चीज़ वो आगे नहीं आती और हमेशा उस चीज़ को छुपाते हैं। आप उनको पूछना है इसके बारे में, वो वाकई बहुत काम करते हैं।
ओके ओके प्रियंका को चुनाव लड़ना चाहिए?
Hundred percent
ओके देश का बेस्ट पॉलिटिकल माइंड किसका मानते हैं आप?
prime minister Modi, hundred percent.
Modi. सबसे ज्यादा अन्याय किस नेता के साथ हुआ है?
Rahul Gandhi, बहुत अन्याय हुआ है
सबसे बहादुर नेता कौन है?
राहुल गांधी को, मैंने कहा पहले
सबसे ज्यादा झूठ कौन बोलता है तहसीन?
Bhajpa, <laughs> no doubt, no if and but, Bhajpa.
Pm modi को 10 में से कितने नंबर देंगे?
साढ़े छह जी,
साढ़े छह। अमित शाह को कितने नंबर देंगे?
एज होम मिनिस्टर फोर, ये बहुत फेल हुए, ही वन ऑफ द, और मैं जेन्युइनली कह रहा हूँ, एज होम मिनिस्टर वे फेल हुए।
या
एज पॉलिटिशियन अगर आप मुझे पूछो Amit Shah as politician eight on ten, eight point five on ten.
Okay
Amit Shah as home minister four on ten, क्योंकि उनके नाक के नीचे दो दो बार दिल्ली दंगे।
ओके अब मैं कुछ नाम लूंगा, जो पहला शब्द आपके जहन में आता है वो बताना है। Shehzad Poonawalla,
भाई
Robert Vadra,
cool,
cool, Priyanka Gandhi,
Priyanka Gandhi leader,
Rahul Gandhi,
sorry Priyanka Gandhi charismatic, Rahul Gandhi leader, Rahul Gandhi leader, माँ, हाँ एक्चुअली माँ,
charismatic, right, Sonia Gandhi, बहुत सारे लोग कहते हैं। स्टालिन जूनियर,
Should keep his mouth shut.
<laughs> Shut up basically.
Keep his mouth shut.
Okay. Dayanidhi Maran,
He should also follow that pattern and keep his mouth shut. वो सबको अपना मुंह बंद रखना चाहिए।
Jyotiraditya Scindia,
royal
okay, Yogendra Yadav, <laughs> मुझे पता था यही बोलेंगे।
Duggal साहब,
प्रवीण चक्रवर्ती,
डेटा बाबू,
<laughs> narendra modi
prime minister.
Safe है। अमित शाह,
अमित शाह जी के बारे में मैं कहूँगा, नहीं मैं उनको चाणक्य नहीं मानता, बट पॉलिटिकली तो ठीक है, तेज है।
चाणक्य बोलते हैं बहुत लोग।
uh, पहला वर्ड अमित शाह जी के बारे में, असर्टिव, असर्टिव,
ओवैसी,
दोगलापन,
Sadhvi Pragya,
hate speech,
Kamal Nath,
missed opportunity,
Ashok Gehlot,
should retire,
Sachin Pilot,
future of Rajasthan Congress,
Yogi Adityanath,
uh, in race for prime minister with Amit Shah ji, with Amit Shah ji.
Himanta Biswa Sarma,
Congress should not have let him go.
very good, Mamata Banerjee,
Congress उसको नहीं छोड़ना चाहिए। Charismatic only woman chief minister.
Arvind Kejriwal.
तय कर दे कि उनको करना क्या है, वो हर चीज में चेंज करते हैं। एक एक फनी लाइन है, मुझे लगता है अरविंद केजरीवाल फ्यूचर के नीतीश कुमार जी है, हर चीज में चेंज कर देते हैं।
ओके, 370 पर स्टैंड आपका क्या है?
बढ़िया किया मोदी जी ने निकाल दिया, ये निकालना उनका प्रॉमिस था, निकाला, कॉन्ग्रेचुलेशन।
कॉमन सिविल कोड, क्या देश में एक कानून होना चाहिए सबके लिए?
बिल्कुल ले आए, इसे मुसलमान को कोई फर्क नहीं करता है, फर्क पड़ता है सबसे ज्यादा बीजेपी के वोटर्स को। प्लीज ले आए, प्लीज लाए और प्लीज इसको नॉर्थ ईस्ट में भी लागू करें।
नूपुर शर्मा,
आई डोंट अग्री कि उन्होंने क्या कहा, बट ये जो सर तन के से जुदा के वो थे वो गलत था, उसके साथ नहीं होना चाहिए। किसी भी व्यक्ति का सर काटने की ये इजाज़त नहीं देता ये
क्या अब नूपुर को माफ किया जाना चाहिए?
कोर्ट उसके, उसका फैसला करेगा, बट किसी को भी अधिकार नहीं है सर तन से जुदा के स्लोगन्स लगाओ। उसी के साथ देश के गद्दारों को गोली मारो, ये भी स्लोगन्स ये बंद होना चाहिए, ये देश में अलाउड नहीं होना चाहिए।
हिंद,
और मैं बीजेपी से गुस्से में हूँ कि उसने उसको इस तरह से ट्रीट किया।
हिंदू राष्ट्र,
ये ऑलरेडी हिंदू देश है, ये हम क्यों सोचते कि हिंदू देश नहीं है, हम सेक्युलर है कि
वो तो आरएसएस भी यही कहता है।
बट हम कल्चरली तो हिंदू है ना, है कि नहीं हम कल्चरली हिंदू?
करेक्ट, करेक्ट,
और मैं जेन्युइनली कह रहा हूँ, अगर आप मेरी मम्मी को कभी आप शहजादा में अगर कभी आए और मम्मी आए तो मेरी मम्मी बचपन में, Shehzad was a good kid, मैं मस्त, मैं, मैं मिस्चीवियस था, हमेशा कहती कौन से जन्म के पाप क्या, तो तू पैदा हुआ, अगर मुस्लिम में नहीं होते जन्म के पाप, तो कल्चरली हम हिंदू ही है, ये तो चलता है सारे।
राइट। तो आपके घर सब त्योहार मनाए जाते हैं सारे?
अभी हमने क्रिसमस मनाया धूमधाम से, आ, हम नवरोज़ मनाते हैं, दिवाली मनाते, लक्ष्मी पूजा करते हैं और ईद भी मनाते हैं।
हाँ, हाँ, ईद भी मनाते हैं, बहुत बढ़िया,
वो हमारे घर में कभी, हमारे घर में हमें सेलिब्रेशन ही होता है, ओनली सेलिब्रेशन, और हमेशा खुला होता है, लोग आते हैं, सेलिब्रेशन होता है, और इतना, इतना फन आता और इतना और उस हिसाब से डेकोरेशन भी होता है।
ऑलवेज <laughs> वेरी गुड।
इसलिए कभी-कभी मैं सरप्राइज होता हूँ, मैं जेन्युइनली कह रहा हूँ, जब ये बीजेपी वाले कहते हैं अब पहली बार दिए जलेंगे घर में, तो ये हमारे घर में पहले से जल रहे थे, आपको शायद ये लगता है नया, ये भैया सबके घर में पहले से जल रहे थे, तो ये बीजेपी वालों का एजेंडा तोड़ना चाहिए।
आप Congress Supporter हैं, लेकिन उसके बावजूद आप इकलौते शायद ऐसे राष्ट्रवादी हैं जो खुलकर कहते हैं कि ये होना चाहिए, ये होना चाहिए, ये होना चाहिए, कांग्रेस गलत कर रही है।
हाँ,
ये हाथ में भी आप आपने क्या तिरंगा बनाया?
हाँ, ये जब भी भाजपा वाले कहते हैं कि आप देशद्रोही हो, मैं बोलता हूँ talk to the hand.
तो
But jokes apart, इस
आपको शौक कपड़ों का भी बड़ा शौक है आपको?
हाँ, बट इसका एक सेकंड, ये हाँ। इसलिए मैंने बताया कि मैं पहला टैटू मैं चाहता था हमेशा जो मेरे साथ रहे, जो मेरी आइडेंटिटी हो, इसलिए मेरा पहला टैटू, तो इट्स माई आइडेंटिटी.
ये पहला टैटू है,
और मैंने बिग बॉस के लिए करवाया।
ये रहेगा अब जीवन भर रहेगा।
हाँ, ये मैंने बिग बॉस के लिए करवाया क्योंकि इन्होंने कहा फ्लैग पिन नहीं पहन सकते बिग बॉस में।
ओके, अच्छा, आप ये तिरंगा लगा के जाना चाहते थे,
हाँ, तिरंगा हमेशा, तो उन्होंने कहा ये नहीं लग सकता, अगर कोई धक्का लग गया, कुछ हो गया, कोई वहाँ पर किसी ने आप शब्दों का प्रयोग किया तो फिर वो कंट्रोवर्सी हो जाएगी, तो फिर मैंने ये करवा दिया।
राइट? ओके, कपड़ों का मैं कह रहा हूँ, हाँ नाइस जैकेट, बहुत आपको बड़ा शौक है, हमेशा आप एकदम स्टाइलिश कपड़े पहने हुए नजर आते हैं।
तो ये है, हाँ, कपड़ों का। Thank you.
शहजाद नहीं है वैसे, जबकि ये तो फर्क है ना।
हाँ, और, और ये जेन्युइन है, शहजाद जो है वो जेन्युइन है। मैं जो वो, ऐसा नहीं कि Shehzad is putting on an act, ये मैं बचपन से उसको नहीं नहीं, आ, मुझे लोग कपड़े भेजते रहते कि आप पहनो, तो ये मुझे एक्चुअली मेरी वाइफ के नीस ने, सिमरन ने भेजा है, तो उसका, उसका जो ब्रांड है तो उसका उस, उसने डिज़ाइन किया है, तो जैसे सिमरन वाड्रा, तो उसने बनाया ये और मुझे भेजा है सिमरन वाड्रा।
तो खुद आप डिजाइन करते हैं? वाह, very nice, very nice,
तो सब लोग जो इंस्टाग्राम पे जाकर सिमरन वाड्रा को ढूंढिए और उसके ब्रांड को ढूंढिए और उसको आप लाइक कीजिए, तो ये उसने डिज़ाइन किया।
good luck, good luck.
Thank you, thank you,
Okay great, thank you so much Tehseen, बहुत मजा आया चाय वाला इंटरव्यू में, enjoyed, thank you, thank you.
thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much, thank you.